एक news blog start करना could be a very good option for making a long term passive income. लेकिन news blog start करने से पहले कुछ ज़रूरी सवाल मैं आपसे पूछना चाहूंगा। क्या आपके पास डेली दो से तीन घंटे का फ्री टाइम है जिसमें आप न्यूज़ आर्टिकल्स लिख सकोगे? दूसरा सवाल, क्या आपको रोज होने वाले इंसिडेंट्स या देश में चल रहे माहौल को जानने में इंटरेस्ट रहता है? और आखिरी सवाल, क्या आप न्यूज़पेपर या न्यूज़ ब्लॉग्स वगैरह पढ़ते हो या जो करंट में आपके आसपास चीजें चल रही हैं उनसे रिलेटेड वीडियोस देखने में आपको इंटरेस्ट है, मतलब दिलचस्पी है आपको न्यूज़ में या नहीं है? अगर इन तीनों सवालों के जवाब हाँ हैं तो news blog आप शुरू कर सकते हो, क्योंकि खाली न्यूज़ लिख देने से एक news blog कामयाब नहीं होता है और ना ही इनकम होती है। न्यूज़ वाली मेंटालिटी सेट होनी चाहिए आपके अंदर, तब आपके लिए किसी भी तरह का न्यूज़ आर्टिकल लिखना बाएं हाथ का काम हो जाएगा। तो चलिए एक news blog बनाते हैं। सबसे पहले आपको ये वाली वेबसाइट ओपन करनी है, इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, मेरा ही ब्लॉग है। और आपको इस पेज के ऊपर आना है और यहाँ पर आपको तीन ऑप्शंस मिलेंगे, Mac Intel, Mac Apple Silicon और विंडोज। क्या है तीनों मैं आपको समझा देता हूं। देखो, आप किसी भी तरह का ब्लॉग बनाओगे या किसी भी तरह की वेबसाइट बनाओगे, हमें सर्वर की जरूरत पड़ती है। यहां पर जो तीनों ऑप्शन दिए हैं ना, असल में ये लोकल सर्वर है, मतलब एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड हो जाएगा आपके कंप्यूटर पे जो एज अ सर्वर काम करता है। जब आप नया नया news blog स्टार्ट कर रहे हो ना, आपको लाइव सर्वर अभी खरीदने की जरूरत नहीं है। जब ब्लॉग आपका रेडी हो जाएगा उसके बाद आप चाहो तो लाइव सर्वर ले सकते हो, बट अभी प्रैक्टिस करने के लिए आप अपने कंप्यूटर को ही एज अ सर्वर बना सकते हो और उसके लिए हमें इन तीनों में से एक सॉफ्टवेयर की जरूरत पड़ेगी। अब ये आपको देखना है, अगर आप मैक यूज कर रहे हो, जैसे M one M two chip वाला कंप्यूटर है तो आप मैक एप्पल सिलिकॉन वाला सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर लेना। अगर आप विंडोज कंप्यूटर पे हो, कोई सा भी विंडोज है, टेन है, इलेवन है, ट्वेल्व जो भी है, तो फिर आप विंडोज वाला वर्जन डाउनलोड करना। मैं मैक यूज कर रहा हूं तो सिंपली मैं इस पर क्लिक करूंगा और यहां पर देखो डाउनलोड का ऑप्शन आ गया, सिंपली डाउनलोड कर लेना। ये एक एप्लीकेशन है, डाउनलोड हो जाएगी आपके कंप्यूटर के ऊपर, तीन साढ़े तीन सौ एम बी की होती है। डाउनलोड करने के बाद आपको इसे इंस्टॉल कर लेना होता है और इंस्टॉल करने के बाद ये कुछ इस तरह के दिखाई देती है। जैसे मैं मैक पे हूँ ना, तो ये लोकल दिख रहा है आपको, ये बेसिकली यही एप्लीकेशन है, इंस्टॉल कर लेना, कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो हमें यहाँ पे बॉटम लेफ्ट कॉर्नर में एक प्लस मिलेगा, इस पर हम क्लिक करेंगे। अब ये कुछ सवाल आपसे पूछेगा। पहला क्वेश्चन ये है, create a new website, create from blueprint, इन दोनों में से कौन सा ऑप्शन आपको चूज करना चाहिए। एक ब्लॉग भी एक तरह की वेबसाइट ही होती है, इसलिए हम इस वाले ऑप्शन को सिलेक्टेड रखेंगे एंड then continue पे क्लिक करेंगे। अब ये पूछ रहा है व्हाट्स your sites name, आपकी वेबसाइट का नाम क्या होने वाला है, वेबसाइट में ब्लॉग का नाम। अभी यहाँ पे हम इसको नाम दे देते हैं news blog, बाद में आप चाहो कुछ भी दे सकते हो, अभी फिलहाल हमने टेम्परेरी इसको नाम दे दिया है। Then continue पे क्लिक करते हैं। इसके बाद चूज your environment, यहाँ पे प्रिफर्ड सेलेक्टेड होगा, एज it is छोड़ देना। कंटिन्यू पे फिर से क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर हमें वर्डप्रेस का यूजर नेम और पासवर्ड क्रिएट करना है। वर्डप्रेस क्या है? वर्डप्रेस एक प्लेटफॉर्म है जिसकी हेल्प से आप ब्लॉग सेटअप करोगे। आपको कोडिंग लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, वर्डप्रेस में सब कुछ पहले से बना बनाया होता है, बस आपको आर्टिकल्स लिखने होंगे और बहुत ही ईजी इंटरफेस है। तो हम जो अपना ब्लॉग बनाने वाले हैं ना वर्डप्रेस की हेल्प से, तो हमें अपने वर्डप्रेस के ब्लॉग में लॉगिन भी तो करना पड़ेगा ना, तभी तो हम आर्टिकल लिखेंगे। सभी लोग थोड़ी ना लॉगिन कर पाएंगे, हमें खुद बस लॉगिन करना है। उसके लिए हमें लॉगिन डिटेल्स की जरूरत पड़ेगी और वो लॉगिन डिटेल्स हम यहाँ पर क्रिएट करते हैं। तो मैं यहाँ पे यूजर नेम क्रिएट कर लेता हूँ सद्दाम, एक पासवर्ड मैं यहाँ पे क्रिएट कर लूंगा और अपना ईमेल एड्रेस हम यहाँ पर टाइप कर देंगे। इसके बाद सिंपली ऐड साइट पे क्लिक करते हैं। कुछ ही सेकंड्स में वर्डप्रेस रेडी हो जाएगा और एक पूरा इंटरफेस हमें मिलेगा वेबसाइट वाला या ब्लॉग वाला। ईजिली लॉगिन करके हम अपनी वेबसाइट या ब्लॉग को बना पाएंगे। तो यहाँ पर मुझसे कंप्यूटर का पासवर्ड पूछ रहा है, एक बार मैं इसे भी एंटर कर देता हूँ। ओके, वर्डप्रेस इंस्टॉल हो रहा है। तो ये लिख करके आ गया news blog, मतलब हमारा news blog रेडी हो गया है। अब हमें इसे कस्टमाइज करना होगा ताकि हम इसको अपने हिसाब से यूज कर सकें। तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिख रहे होंगे, एक है डब्ल्यू पी एडमिन और दूसरा है ओपन साइट। पहले मैं ओपन साइट पे क्लिक करूंगा, ये देखो ये हमारे सामने एक ब्लॉग का स्ट्रक्चर बन करके आ गया। एक बेसिक सी थीम वर्डप्रेस पे इंस्टॉल्ड है और ये हमारे वेब ब्राउजर पे देखो काम कर रहा है। लेकिन अभी हम यहाँ पे लोकल सर्वर यूज कर रहे हैं ना, तो लोकल सर्वर सिर्फ हमारे ही कंप्यूटर पे काम करेगा। सबसे टॉप पे यहाँ पे देखो क्या लिखा हुआ है, news hyphen blog dot local. ये जो लिंक है ना, अगर आप किसी दूसरे कंप्यूटर पे से ओपन करोगे, अपने फ्रेंड को भेजोगे, अपने रिलेटिव्स को भेजोगे ना, उनके एंड पे ओपन ही नहीं होगा, वहां पे सर्वर not found आ जाएगा। ये एक टेम्परेरी डोमेन नेम आपको मिल जाता है सिर्फ आपकी प्रैक्टिस के लिए, आप अपने कंप्यूटर पे ही इसे यूज कर सकते हो। अब बाद में मैं आपको बताऊंगा कि हम इस लोकल news blog को इंटरनेट पे कैसे लाइव करेंगे ताकि सभी लोग उसको एक्सेस कर सकें, वो अभी मैं आपको आगे बताऊंगा, ठीक है। तो हमारे सामने ये एक इंटरफेस आ गया। दूसरी चीज, ये जो एरिया है ना, इसे हम फ्रंट एंड कहते हैं, इसे हर एक यूजर देख पाएगा जब हम सर्वर पे इसे लाइव कर देंगे। अब यहां पर एक दूसरा ऑप्शन क्या दिया था, डब्ल्यू पी एडमिन। अगर मैं इस पे क्लिक करूंगा ना तो यूजर नेम और पासवर्ड मांगेगा, यानी ये वो विंडो है जहां से हम लॉगिन करके अपने ब्लॉग को कस्टमाइज कर सकते हैं और आर्टिकल्स लिखते हैं। तो हमें यहां पे सेम यूजर नेम पुट कर देना जो मैंने क्रिएट किया था सद्दाम, और पासवर्ड मैं यहां पे टाइप करूंगा। इसके बाद हम लॉगिन कर देंगे। अब ये जो इंटरफेस आपके सामने आया है ये हमारा बैक एंड पैनल कहलाता है, इसे हम एडमिन पैनल भी कह सकते हैं। हमारे ब्लॉग का एडमिन पैनल है। अब देखो ब्राउजर में मैंने अपना एडमिन पैनल भी ओपन कर लिया है और ये फ्रंट एंड भी ओपन किया है। अब जब मैं इस फ्रंट एंड को एक बार रिफ्रेश करूंगा ना तो यहाँ पे काली पट्टी बन के आ जाती है, तो यहाँ से भी हम डायरेक्टली साइट में लॉगिन कर सकते हैं। ये ब्लैक पट्टी सिर्फ उसी को दिखाई देगी जिसने सेम ब्राउजर में एडमिन पैनल में लॉगिन कर रखा होगा, मतलब सबको नहीं दिखाई देगी, सिर्फ आपको दिखाई देगी, ठीक है। अब यहाँ पे देखो एक पोस्ट वाला सेक्शन दिया हुआ है, ऑल पोस्ट पे हम क्लिक करते हैं। पहले से एक पोस्ट देखो लिखी हुई है हेलो वर्ल्ड नाम की, ये टाइटल है हेलो वर्ल्ड और इसके अंदर कुछ कंटेंट लिखा होगा। एक बार मैं इसे ओपन करता हूँ न्यू टैब में, देखो ये हेलो वर्ल्ड की पोस्ट है, ये टाइटल आ गया, किस डेट में पोस्ट लिखी गई होगी, किसने लिखी है और कंटेंट क्या है, ये रहा इसका कंटेंट, और एक डमी कमेंट भी यहाँ पे पड़ा होता है। ये पहले से वर्डप्रेस की तरफ से मिलता है। हम इस पोस्ट को डिलीट कर देंगे ट्रैश पे क्लिक करके, तो पोस्ट डिलीट हो गई। अब अगर मैं इसको एक बार फिर से रिफ्रेश करूं, पोस्ट मिलेगी नहीं, क्या लिख के आ रहा है, पेज not found, post हमने डिलीट कर दी है, ठीक है। नई पोस्ट लिखते कैसे हैं, उसके लिए पहले आपको कंटेंट राइटिंग आनी चाहिए, बट कंटेंट राइटिंग से पहले हम ट्रेंडिंग टॉपिक कैसे फाइंड आउट करते हैं ये भी तो हमें पता होना चाहिए ना, किस चीज के बारे में न्यूज लिखेंगे। तो ट्रेंडिंग टॉपिक हम कैसे फाइंड आउट करते हैं, बड़े कमाल का मेथड मैं आपको बताने वाला हूं। हम चलते हैं सिंपली गूगल पे। अब गूगल में एक नया फीचर आ गया है, अगर आप सर्च बॉक्स पे क्लिक करोगे ना तो देखो यहाँ पे क्या लिख के आ रहा है, ट्रेंडिंग सर्चेज।
AIIMS Rishikesh police car, Nothing phone, BITSAT exam analysis, Salman of Saudi Arabia, Nikesh Arora, Panasonic Lumix S nine. मतलब आपको आठ दस ऐसे ट्रेंडिंग टॉपिक्स यहाँ पे मिल जाएंगे जिनके बारे में आप आर्टिकल लिख सकते हो। ये सारी ट्रेंडिंग सर्चेज हैं, गूगल खुद बता रहा है भाई ये सारे ट्रेंडिंग सर्चेज हैं, तो आप इनके बारे में आर्टिकल लिख सकते हो। अब एम्स ऋषिकेश पुलिस कार, भाई हमें क्या पता इससे रिलेटेड क्या चल रहा है, तो एक बार इस पर हम क्लिक करेंगे, इससे रिलेटेड आपको कई सारे यहाँ पे आर्टिकल देखने को मिलेंगे। जैसे देखो एनडीटीवी के ब्लॉग के ऊपर लिखा हुआ है to arrest man who harassed AIIMS doctor cops drive car into hospital ward. चलो इसे ओपन करते हैं। पहले हमें न्यूज़ के बारे में मालूमात होनी चाहिए, हमें पता होना चाहिए भाई कि न्यूज़ एक्चुअल में है क्या, तभी तो हम इसको लिख पाएंगे। तो यहाँ पर आकर के आप पहले इस न्यूज़ के बारे में थोड़ा पढ़ लेना। अब हो सकता है भाई आपको इंग्लिश समझ में ना आ रही हो, तो एक काम करो, यहाँ से इसे पूरा का पूरा कॉपी कर लो। ये मैंने कॉपी किया। एक वेबसाइट है translate dot Google dot com, Google की ऑफिशियल ट्रांसलेशन वेबसाइट है, हंड्रेड परसेंट फ्री है। इंग्लिश में हमने कंटेंट कॉपी किया है तो प्राइमरी लैंग्वेज आपकी इंग्लिश हो जाएगी और सेकेंडरी लैंग्वेज आपकी हिंदी हो जाएगी। अगर हिंदी यहाँ नहीं दिखती है तो आप सिंपली इस एरो पे क्लिक करना और हिंदी को चूज कर लेना। अब इंग्लिश वाला कंटेंट मैं यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा, इसका ट्रांसलेशन हिंदी में आ गया। एक वायरल वीडियो में दिखाया गया है कि एक आरोपी व्यक्ति का पीछा करने के लिए असामान्य उत्साह दिखाते हुए पुलिसकर्मी मंगलवार को एम्स ऋषिकेश के आपातकालीन वार्ड में घुस गए। मतलब इस न्यूज को देखो अपने हिसाब से आप पढ़ लेना, ठीक है। जब पूरी न्यूज आप पढ़ लोगे उसके बाद क्या कर सकते हैं हम, इस न्यूज को अपने वर्ड्स में रीराइट कर सकते हैं। कर सकते हैं ना, बहुत आसान है। तो हम एक काम करते हैं, सबसे पहली चीज हम वापस आते हैं और टॉपिक क्या था यहाँ पर, गूगल पे हमें फिर से जाना होगा और यहाँ पर टॉपिक था एम्स ऋषिकेश पुलिस कार, तो ये हमारा टाइटल हो सकता है, ठीक है। वापस आते हैं और यहाँ ऐड न्यू पोस्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम टाइटल ऐड करेंगे। क्या टाइटल ऐड कर देंगे, what's new in AIIMS Rishikesh police car case, है ना। तो यहां पर हमारा देखो मेन कीवर्ड आ गया, एम्स ऋषिकेश पुलिस कार भी आ गया और हमने कुछ नए तरीके से टाइटल लिख दिया, what's new in AIIMS Rishikesh police car case, ठीक। ये एक टाइटल हो गया, आप अपने हिसाब से सोचना क्या टाइटल हो सकता है। अब यहां पर हमने न्यूज क्या पढ़ी है, न्यूज हमने पढ़ी एक वायरल वीडियो में दिखाया गया है कि एक आरोपी व्यक्ति का पीछा करने के लिए असामान्य उत्साह दिखाते हुए पुलिसकर्मी मंगलवार को एम्स ऋषिकेश के आपातकालीन वार्ड में घुस गए। पुलिस एक महिला डॉक्टर के यौन उत्पीड़न के आरोपी नर्सिंग अधिकारी को गिरफ्तार करना चाहती थी। तो हम ऐसा कुछ जरूर लिख सकते हैं। यहाँ पे क्या लिखेंगे हम, एक वायरल वीडियो में दिखाया गया है कि पुलिस एक महिला डॉक्टर के यौन उत्पीड़न के मामले में, और यहाँ पे क्या लिखा, नर्सिंग अधिकारी लिखा हुआ है ना, क्या लिखा है ये, नर्सिंग अधिकारी गिरफ्तार करना चाहती थी। एक वायरल वीडियो में दिखाया गया है कि पुलिस एक महिला डॉक्टर के यौन उत्पीड़न के मामले में एक नर्सिंग अधिकारी को गिरफ्तार करना चाहती थी, बस इतना लिख दिया हमने। अब आपको लग रहा होगा यार कि इस तरह से थोड़ी ना आर्टिकल रैंक हो पाएगा। हमने यहाँ पे इंग्लिश लैंग्वेज का इस्तेमाल किया, इंग्लिश नहीं है, हिंग्लिश है, हिंदी और इंग्लिश का कॉम्बिनेशन। हो क्या रहा है, यहाँ पे जो लेटर्स हमने यूज़ किए हैं वो तो इंग्लिश वाले हैं, लेकिन प्रोनाउंसिएशन उसका हिंदी में निकल रहा है। तो अब कोई बात नहीं है, इसको यहाँ से आप कॉपी कर लो। इस तरह से मैंने इसको कॉपी कर लिया। वापस चलते हैं गूगल की ट्रांसलेशन वाली वेबसाइट पर। अभी हमने जो कंटेंट लिया है ना, वो हमने कैसे लिया है, वो हमने इंग्लिश लैंग्वेज का लिया है। तो अब यहाँ पर आप हिंदी टू इंग्लिश ट्रांसलेशन करना, प्राइमरी लैंग्वेज हो जाएगी हिंदी और सेकेंडरी लैंग्वेज हो जाएगी इंग्लिश। तो यहाँ पर हम अपना इंग्लिश वाला कंटेंट पेस्ट करेंगे और ये देखो इसका पूरा इंग्लिश में ट्रांसलेशन आ गया। A viral video shows that the police wanted to arrest a nursing officer for sexually harassing a female doctor. Perfect English लिख करके आ गई है, सीधा कॉपी कर लो यहाँ से और यहाँ पर आकर के हम पेस्ट कर देते हैं। तो ये हमारा इंग्लिश में आर्टिकल हो गया। अगर आपको हिंदी में ही लिखना होता तो कैसे लिखते हैं भाई, बड़ा आसान हो जाता है। ये जो इंग्लिश वाला है ना, इसे कॉपी कर लेना और फिर से हम ट्रांसलेशन वाली वेबसाइट ओपन कर लेते हैं। अब हम क्या करेंगे, इंग्लिश टू हिंदी में ट्रांसलेशन कर देते हैं। तो हमारे ही वर्ड्स थे ना ये, ये वाला इंग्लिश ट्रांसलेशन हमारे ही वर्ड का था, इसका हिंदी में देखो ये आ गया। वायरल वीडियो में दिख रहा है कि पुलिस महिला डॉक्टर कहीं और पुलिस वगैरह वगैरह। यहाँ से कॉपी कर लो। अगर आपको हिंदी में आर्टिकल लिखना है तो भाई यहाँ पे आप हिंदी में लिख सकते हो, पेस्ट कर दो। तो देखो गूगल ट्रांसलेशन का टूल तो अवेलेबल है, आपको यूज़ करना आना चाहिए। ये नई टेक्निक मैंने जस्ट अभी फाइंड आउट की है कुछ दिन पहले ही। एक वीडियो ऑलरेडी कॉन्टेंट राइटिंग का पहले ये वाला बना दिया है, इसको चाहो तो आप देखना, पूरी कॉन्टेंट राइटिंग सीख सकते हो। News blog है, किसी भी तरह का ब्लॉग है, निश बेस्ड ब्लॉग है, वेबसाइट कंटेंट है, ई कॉमर्स कंटेंट है, सब कुछ आप इजीली लिख पाओगे। इस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। ये टेक्निक बड़ी आसान है उन सभी लोगों के लिए जिनको इंग्लिश में लिखने में दिक्कत होती है या इंग्लिश मीडियम से नहीं है, आप हिंदी मीडियम से हो तो आसानी से लिख सकते हो। हम इंग्लिश लैंग्वेज में ही अक्सर WhatsApp पे चैट करते हैं, करते हैं ना। आप अगर ऐसा लिखना चाहोगे कि तुम कौन हो तो क्या लिखते हैं, T U M K A U N H O और क्वेश्चन मार्क, है ना, ऐसे ही तो लिखते हैं ना। तो आप WhatsApp चैटिंग करते हो उसी तरह से आप लिख लो, फिर गूगल ट्रांसलेशन की हेल्प से आप उसको इंग्लिश से इंग्लिश में कन्वर्ट कर लो या इंग्लिश से हिंदी में कन्वर्ट कर लो, बड़ा आसान है। पूरा आर्टिकल आप इस तरह से लिख सकते हो। अब फटाफट इस वीडियो को पॉज करके सेम टेक्निक को यूज करके मैं पूरा आर्टिकल लिख लेता हूं। सो ये मैंने पूरा आर्टिकल लिख लिया। अब यहाँ पर सिर्फ टेक्स्ट लिखा हुआ है, खाली टेक्स्ट ही टेक्स्ट लिखा रहना जनता को मज़ा नहीं आता पढ़ने में। थोड़ा बहुत इमेजेस का भी मसाला होना चाहिए, थोड़ा वीडियो वगैरह मिल जाए तो और मज़ा आ जाए। अब इमेजेस कहाँ से आएंगी भाई, हम तो पहुँचे नहीं ना एम्स में, तो हमें कहाँ से इमेजेस मिलेंगी। अगर मैं डायरेक्टली एनडीटीवी की इमेज यहाँ से उठा लूँ, मान लो ये वाली इमेज डाउनलोड कर लूँ अगर, तो भी दिक्कत हो सकती है, कॉपीराइट का इशू ना आ जाए। तो एक काम करते हैं, हमारा पोस्ट कहाँ है, ये वाला पोस्ट है। एक काम करो, जो मेन आपका यहाँ पर ये कीवर्ड है इसे कॉपी करो, ठीक है। इसके बाद चलते हैं हम यूट्यूब पर।
ओके, अब सर्च बॉक्स में हम सेम कीवर्ड को टाइप करके एंटर पुश करते हैं, देखते हैं कहीं कोई न्यूज़ है क्या। देखो यहाँ पे लल्लन टॉप वालों ने ऑलरेडी इस न्यूज़ को डाला हुआ है, इसे मैं ओपन कर लेता हूँ। ठीक है, यहाँ से हमें इमेजेस मिल जाएंगी। ओके, आप इसको पॉज कर लो इस तरह से, और यहाँ पर हम स्नैपशॉट ले सकते हैं इस पूरे इंसिडेंट का कुछ इस तरह से। ठीक है, इतना स्नैपशॉट ले लोगे ना, ये बिल्कुल कॉपीराइट फ्री आराम से काम करेगा, क्योंकि हमने यूट्यूब वीडियो से लिया हुआ है। स्नैपशॉट मेरे कंप्यूटर पे सेव हो गया, आप कोई भी टूल वगैरह यूज़ कर लेना स्नैपशॉट लेने के लिए। वापस चलते हैं अपने न्यूज़ आर्टिकल के अंदर। अब मुझे बीच में कहीं पर एक स्नैपशॉट डालना है। ये तो टेक्स्ट था, मैंने डायरेक्ट लिख लिया। इमेजेस कैसे इंसर्ट करते हैं, मान लो इस फर्स्ट वाले पैराग्राफ के बाद मुझे इमेज को इंसर्ट करना है, तो मैं एंटर पुश करूंगा। यहां पर देखो क्या लिख के आ रहा है, type to choose a blog, plus पे क्लिक करेंगे और यहां पर हम चूज करेंगे इमेज। ठीक है, क्योंकि हमें इमेज को इंसर्ट करना है। फिर अपलोड पे क्लिक करते हैं और ये रही वो इमेज, इसे मैं सिंपली अपलोड कर दूंगा तो ये हमारे पोस्ट में आ जाएगी। कहीं ना कहीं हमने एक 100% कॉपीराइट फ्री इमेज यूज़ कर ली है, वीडियो का स्नैपशॉट लिया है तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, और होती भी नहीं है दिक्कत। ठीक है, ये हमारे सामने एक न्यूज़ आ गई। ठीक, इसके बाद मुझे इसे पब्लिश कर देना है, तो फिलहाल एक काम करते हैं, मैंने पब्लिश कर दिया और न्यू टैब पे चल के देख लेते हैं न्यूज़ कैसी दिखाई दे रही है। तो भाई ऑडियंस को कुछ इस तरह की ये न्यूज़ दिखाई देगी, है ना। न्यूज़ तो चलो ठीक है, कंटेंट अच्छा है, बट फिर भी थोड़ा बहुत तो लुक एंड फील अच्छा होना चाहिए ना। और एक गलती और है, यहाँ पर देखो चाहती थी के बाद फुल स्टॉप लगा हुआ है, हिंदी में फुल स्टॉप नहीं होता, पूर्ण विराम होता है, है ना। तो ट्रांसलेट पे चलते हैं और यहाँ पे इंग्लिश टू हिंदी कर लेते हैं। ये रहा पूर्ण विराम, मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। वापस आते हैं और इसको मैं रिप्लेस कर दूंगा। ओके, इसके बाद पोस्ट को फिर से हम अपडेट कर देते हैं। अब वापस वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में चलते हैं। अब अपीयरेंस में हमें जाना होगा थीम्स में। अभी जो थीम हम यूज कर रहे हैं वो है 2024 नाम की थीम, बड़ी बोरिंग सी थीम है। मैं आपको एक प्रीमियम थीम प्रोवाइड करूंगा जिसका नाम है जनरेट प्रेस थीम। काफी बढ़िया सिस्टमेटिक थीम है। वो थीम जब आपके पास डाउनलोड हो जाएगी ना, तो उसे हमें अपने वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में अपलोड करना होता है। वो थीम कैसे मिलेगी आगे बताऊंगा, उसको कुछ क्राइटेरिया है, क्योंकि पेड थीम है 59 डॉलर्स की आती है। वो थीम आपको कैसे मिल सकती है उसका पूरा प्रोसेस मैंने आगे बताया हुआ है, तो वीडियो को प्रॉपर तरीके से देखते रहिएगा। अब पहले हमें ऐड न्यू थीम पे क्लिक करना होता है। कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा। सर्च थीम्स में हमें जाना है और यहाँ पे टाइप करना है G E N E R A T E P R E S S, generate press, all one word, बीच में कोई भी स्पेस नहीं आएगा। तो ये रही जनरेट प्रेस की फ्री वाली थीम। पहले आप इसे इंस्टॉल करके एक्टिवेट करोगे और फिर जो मैं आपको प्लगइन प्रोवाइड करूंगा, एक्चुअल में वो जनरेट प्रेस थीम नहीं होगी, वो जनरेट प्रेस का प्रीमियम प्लगइन है जो इस फ्री थीम के फीचर्स को एक्सटेंड कर देता है। तो वो प्लगइन मैं आपको प्रोवाइड करूंगा, उसे आपको अपने WordPress blog में इंस्टॉल करना होता है। तो हमने थीम को इंस्टॉल कर लिया, अब इसे एक्टिवेट कर लेते हैं। तो ये हमारी थीम एक्टिवेट हो गई। एक्टिवेट करने के बाद जैसे मैं इस फ्रंट पेज को रिफ्रेश करूंगा, देखो डिजाइन टोटली चेंज हो गया ना, कितना बढ़िया सा डिजाइन आ गया। पहले एकदम रैंडम सा बेकार सा दिख रहा था, अभी सब कुछ सिस्टमेटिक तरीके से दिखने लग गया है। इसे और भी हम बेटर बना सकते हैं। अब इसके बाद हमें जाना होगा प्लगइन्स में, ऐड न्यू प्लगइन पे क्लिक करेंगे तो जनरेट प्रेस का प्रीमियम प्लगइन मैं आपको प्रोवाइड करूंगा, उसको आपको अपलोड करना होता है यहां पर। तो हम सिंपली अपलोड प्लगइन पे चलते हैं, ब्राउज पे गए, और ये रहा वो प्लगइन। कुछ इस तरह का प्लगइन आपको भी दिखाई देगा आपके कंप्यूटर पे, जो मैं आपको प्रोवाइड करूंगा। तो सिंपली ओपन या अपलोड करके इंस्टॉल कर लेना और इसके बाद आपको इसे एक्टिवेट भी कर लेना होता है, ठीक है। तो ये मैंने प्लगइन को एक्टिवेट कर लिया। प्लगइन जैसे ही एक्टिवेट हो जाता है हमें कॉन्फ़िगर में जाना होगा और यहाँ पर देखो बहुत सारे प्रीमियम आपको एलिमेंट्स देखने को मिलेंगे, जैसे बैकग्राउंड को आप एक्टिवेट कर सकते हो, ब्लॉग वाले सेक्शन को एक्टिवेट कर सकते हो, कॉपीराइट बॉटम में आता है उसे एक्टिवेट करके कस्टमाइज कर सकते हो, डिसेबल एलिमेंट्स है, एलिमेंट्स है, मेन्यू प्लस है, जितने भी प्रीमियम आपको फीचर्स मिले ना सबको एक्टिवेट कर लो। फिर से एक बार इस पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं। अभी फिलहाल कोई भी चेंज देखने को नहीं मिलेगा। अब यहाँ पर हमें लोगो अपलोड करना पड़ेगा, तो लोगो आप खुद से डिजाइन कर सकते हो with the help of Canva. अगर आपको नहीं मालूम है कैसे कैनवा यूज करना होता है, कैसे आप लोगो डिजाइन कर सकते हो, तो सिंपली इस video को जाकर देखिएगा, इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। मैंने पूरा ग्राफिक डिजाइनिंग बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट सिखाया हुआ है। अमेजिंग ग्राफिक्स डिजाइन कर सकते हो कैनवा की हेल्प से, चाहे वो लोगो डिजाइन करना है, यूट्यूब का थंबनेल डिजाइन करना है, इंस्टाग्राम का कवर फोटो डिजाइन करना है, सब कुछ आप इजीली डिजाइन कर पाओगे with the help of this video. इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मेरे पास ऑलरेडी लोगो पड़ा हुआ है, उसे मैं सीधा अपलोड करूंगा। लोगो कैसे अपलोड करते हैं, अपीयरेंस में आपको जाना होगा कस्टमाइज में और हमें जाना होगा साइट आइडेंटिटी पर। यहाँ पर आपको मिलेगा लोगो अपलोड करने का ऑप्शन। सेलेक्ट लोगो पे क्लिक करके सेलेक्ट फाइल्स पे हमें जाना होगा और जहां पर भी आपके पास लोगो अवेलेबल है आप सिंपली उसे अपलोड करोगे। अब हो सकता हो आपको लग रहा हो कि मेरी शर्ट वगैरह कैसे चेंज हो गई है। असल में ये इस video रिकॉर्डिंग का डे टू है, क्योंकि एक दिन में इतना डिटेल्ड वीडियो रिकॉर्ड कर पाना मुश्किल होता है, इसलिए कई दिन लग जाते हैं मुझे वीडियो रिकॉर्ड करने में। अगर आपको लगता है कि मैं मेहनत कर रहा हूँ इस video को बनाने में, तो प्लीज़ video को लाइक कर दें। लाइक करेंगे तो यूट्यूब को भी समझ में आएगा भाई वीडियो काम का है, तो वो ज़्यादा लोगों तक हमारा वीडियो पहुंचाएगा। ऑलराइट, सो ये हमारा लोगो सेट हो चुका है। एक बार हम सेलेक्ट पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाई देगा क्रॉप इमेज और स्किप क्रॉपिंग। इसका मतलब क्या है, इस थीम में पहले से ही एक साइज डिफाइन किया गया है लोगों के लिए। जो हमने लोगो अपलोड किया है ना, वो एक्चुअल में उस साइज में सही बैठ नहीं रहा है। तो अगर आप क्रॉप कर देते हो तो यहाँ पे देखो एरिया दिखा रहा है ना क्रॉप करने का, इसका मतलब ये है इतना ही लोगो खाली दिखाई देगा। बट मैं चाहता हूं मेरा पूरा लोगो दिखाई दे, मतलब जितना ये पूरा यहां पर दिख रहा है। तो मैं सिंपली स्किप क्रॉपिंग करूंगा। क्रॉप करने तो खास फर्क पड़ेगा नहीं, तो आप स्किप क्रॉपिंग ही कर देना। और यहाँ पर देखो लोगो इस तरह का दिखाई देता है। ना नीचे यहाँ पे एक बॉक्स दिया हुआ है लोगो विद का, आप चाहो तो यहाँ से लोगो की विद सेट कर सकते हो। विद यानी लोगो की चौड़ाई। तो मैं इतना बड़ा लोगो दिखाना चाहूंगा, जैसे ब्रेकिंग न्यूज यहाँ पे लिखा हुआ है, ये ठीक ठाक दिख रहा है। इसके बाद यहाँ पे news blog लिखा है, ये क्या चीज है, ये है साइट टाइटल। मैंने आपको पहले भी बोला था, आप चाहो तो साइट टाइटल बाद में चेंज भी कर सकते हो, या हम यहाँ से इसे हटा भी सकते हैं, क्योंकि अब लोगो आ चुका है तो साइट टाइटल की हमें जरूरत है ही नहीं। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं हाइड साइट टाइटल, सिंपली इस पे हमें क्लिक करना होगा, साइट टाइटल हाइड हो गया।
पब्लिश कर देते हैं और एक बार अपने इस फ्रंट पेज को रिफ्रेश करके देख लेंगे। ये देखो लोगो हमारा आ गया, ठीक है। तो इस तरह से आप लोगो वगैरह सेट कर सकते हो। बाकी मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि अगर आपको लोगो डिजाइन करना नहीं आता है तो ऑलरेडी मैंने ग्राफिक डिजाइनिंग वाला वीडियो बनाया है, लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाके ग्राफिक डिजाइनिंग भी जरूर सीख लेना इस वीडियो कंप्लीट करने के बाद, वो भी बेहद जरूरी है। अब वापस चलते हैं वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में, कुछ और चीजें सीखते हैं। जैसे कि अभी हमने एक यहाँ पर आर्टिकल लिखा है। अब ये जो आर्टिकल है ना, ये किसी कैटेगरी के अंदर हमने असाइन नहीं किया है। कैटेगरी यानी जैसे आप news blog स्टार्ट कर रहे हो, भाई हमने अभी एक डेली इंसिडेंट वाली न्यूज यहां पर पब्लिश करी है। हो सकता है आपको स्पोर्ट्स वाली कल को न्यूज पब्लिश करनी हो, नेक्स्ट डे हो सकता है आपको पॉलिटिक्स वाली पब्लिश करनी हो। तो इन सब के लिए क्यों ना हम अलग अलग कैटेगरीज बना लें। जो न्यूज जिस कैटेगरी से बिलोंग करेगी हम उस न्यूज को उस पर्टिकुलर कैटेगरी के अंदर असाइन कर देंगे। तो पहले हमें ब्लॉग कैटेगरीज बनानी होती हैं। ब्लॉग कैटेगरीज कैसे बनती हैं, यहाँ लेफ्ट हैंड साइड पे आपको मिलेगा पोस्ट वाला एक ऑप्शन। इसके अंदर आप जाओगे ना तो यहाँ पर मिलता है कैटेगरीज। यहाँ से आप जो भी कैटेगरीज क्रिएट करते हो वो एक्चुअल में ब्लॉग के लिए कैटेगरीज क्रिएट होती हैं। तो आप देखो अभी यहाँ पर अनकैटेगरीज नाम से एक कैटेगरी पहले से बनी होती है, आप इसे डिलीट नहीं कर सकते क्योंकि हो सकता है कई बार आप पोस्ट पब्लिश करते हो बट गलती से अगर आप कोई कैटेगरी असाइन करना भूल जाते हो तो वो पोस्ट ऑटोमेटिकली इसी वाली कैटेगरी के अंदर असाइन हो जाती है। बट हम अब अपनी पोस्ट कैटेगरीज क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पर एक कैटेगरी का नाम हम देते हैं स्पोर्ट्स, ठीक है। इसके बाद ऐड न्यू कैटेगरी पे क्लिक कर देंगे, देखो स्पोर्ट्स नाम की कैटेगरी बन गई। इसी तरह से पॉलिटिक्स, ठीक है, देन ऐड न्यू कैटेगरी। इसी तरह से आप यहाँ पर डेली इंसिडेंट्स, एक डेवलपमेंट वाली कैटेगरी भी हो सकती है, D E V E L O P M E N T, development. इसी तरह से आप जितनी चाहो उतनी कैटेगरीज यहाँ पर क्रिएट कर सकते हो। फिलहाल मैंने चार कैटेगरीज बना ली हैं। अब हम चलते हैं पोस्ट में और यहाँ पर हम इस पोस्ट को एडिट करेंगे। अब जैसे मैंने ये पोस्ट लिखा था, अब हम इस पोस्ट को डेली इंसिडेंट वाली कैटेगरी में कैसे असाइन करते हैं। राइट हैंड साइड पर यहाँ पर आपको पोस्ट वाला टैब मिलेगा, स्क्रॉल डाउन करोगे तो देखो यहाँ पे कैटेगरीज का ऑप्शन दिया होता है, इस पर हम क्लिक करेंगे। अब जो कैटेगरीज हमने बैकएंड में ऑलरेडी बना ली है वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में, वो सारी कैटेगरीज आपको यहाँ पर दिखाई देती हैं। आपको याद होगा मैंने जस्ट अभी बोला था कि अगर आप इन केस कोई पोस्ट लिखते हो और उसे किसी कैटेगरी के अंदर असाइन नहीं करते हो तो वो बाय डिफॉल्ट अनकैटेगराइज्ड में चली जाती है। तो देखो यहाँ पे अनकैटेगराइज्ड ऑलरेडी चेक है, इसे हम अनचेक कर देंगे और यहाँ पर दिया हुआ है डेली इंसिडेंट्स, इसे हम चेक करके अपडेट कर देंगे इस पोस्ट को। तो अभी यहाँ पर जो पोस्ट है किसमें असाइन हो गई है, डेली इंसिडेंट वाली कैटेगरी में। अब कल को आप कोई नया पोस्ट लिखते हो, ऐड न्यू पोस्ट पे क्लिक करते हैं। मान लो कोई नया पोस्ट आप लिख रहे हो, लेट से आईपीएल 2025, नेक्स्ट ईयर है, मे बी आने वाले कुछ साल में फिर से आईपीएल आएगा, उसके बारे में आप एक आर्टिकल लिखते हो। तो ये जो आर्टिकल होगा किस कैटेगरी के अंदर असाइन हो जाएगा, ये जाएगा आपका स्पोर्ट्स वाली कैटेगरी के अंदर। आर्टिकल लिखने के बाद आपको स्पोर्ट्स को यहाँ चेक करना होता है और फिर आप उस पोस्ट को पब्लिश कर दोगे, ठीक है। So it's really very important, जो भी आप आर्टिकल लिख रहे हो उसको उसकी रिलीवेंट कैटेगरी के अंदर आपको असाइन करना ही होता है। नाउ अगली इंपॉर्टेंट चीज होती है फीचर्ड इमेज। अब ये फीचर्ड इमेज क्या होती है, जैसे यूट्यूब वीडियोज होते हैं ना, हर एक वीडियो का एक थंबनेल होता है। थंबनेल ये बताता है कि वीडियो किस बारे में है। सिमिलरली ब्लॉग में एक फीचर्ड इमेज होती है। फीचर्ड इमेज भी एक तरह का थंबनेल होता है जो ये बताता है यूजर को कि पोस्ट किस बारे में है। तो हमें एक फीचर्ड इमेज सेट करनी होती है। हमने जो पोस्ट के बीच में जो इमेज इंसर्ट की है ना, ये तो सिंपल सी एक इमेज है, लेकिन फीचर्ड इमेज क्या होगी जो सबसे टॉप पे आएगी, जो इस पोस्ट को रिप्रेजेंट करती है। तो फीचर्ड इमेज हम कैसे सेट करते हैं, वापस पोस्ट को एडिट करेंगे। राइट हैंड साइड में फिर से पोस्ट वाले टैब पे हमें जाना होता है और ये सेक्शन दिया है फीचर्ड इमेज का। यहां पर आप जा करके एक फीचर्ड इमेज को अपलोड करोगे जो आपकी पोस्ट से रिलेटेड होती है। फिलहाल मेरे पास अभी कोई भी फीचर्ड इमेज इस पोस्ट के लिए है नहीं, तो जो एग्जिस्टिंग इमेज थी ना उसे ही मैं as a featured image set कर लेता हूं। तो मैंने सेट फीचर्ड इमेज कर दिया एंड then update कर देते हैं। कोशिश करें कि आप हाई रेजोल्यूशन की फीचर्ड इमेज सेट करें ताकि वो क्लियरली आपके होम पेज पे, पोस्ट वाले ब्लॉग पेज पे दिखाई दे। ठीक है, अब एक बार जरा हम चलते हैं अपने होम पेज पर। देखो होम पेज पे ये फीचर्ड इमेज आ रही है। अगर मैं इस इमेज पे क्लिक करूंगा तो इसका इंडिविजुअल पेज हमारे सामने ओपन हो गया। अब यहां पर दो दो इमेजेस क्यों दिख रही हैं, एक तो फीचर्ड इमेज है और दूसरी जो हमने पोस्ट के अंदर इमेज ली थी वो है। एक काम करता हूं मैं तो कोई दूसरी इमेज यूज करके देखता हूं। तो वापस चलते हैं यूट्यूब पर और यहां पर सर्च करते हैं एम्स ऋषिकेश। ठीक है, चलो इससे रिलेटेड फिर से देखते हैं, कोई इमेज शायद आ रही हो। यही वो वीडियो है, इसे ओपन कर लेते हैं और यहाँ पर एक काम करेंगे, कोई दूसरी इमेज निकाल लेते हैं। ये मैंने पॉज कर दिया और यहाँ पर मैं स्नैपशॉट ले लेता हूँ कोई दूसरी इमेज का। ठीक है, इतना चलो ले लेते हैं। अब इस इमेज को एज अ फीचर्ड इमेज हम सेट करेंगे। वापस चलते हैं, ये फीचर्ड इमेज है, रिमूव कर देंगे एंड दूसरी इमेज अपलोड करके देख लेते हैं। ये सब बेसिक चीज़ें देखो मैं आपको समझा रहा हूँ ना, ज़रूरी है, आपको पता होना चाहिए इन सबके कॉन्सेप्ट्स। तो यहाँ पर हमारी फीचर्ड इमेज अभी जस्ट अपलोड हो रही है। ओके, ये फीचर्ड इमेज आ गई, यहाँ पे क्लिक किया हमने। अब एक बार इस पोस्ट को अपडेट करके अपने होम पेज पे पहले चलते हैं। देखो अब ये रही वो फीचर्ड इमेज, क्लिक करूंगा मैं तो ये रही फीचर्ड इमेज, इसके नीचे टाइटल आ गया और फिर यहाँ पर वो जो पोस्ट के अंदर हमने इमेज ली थी वो यहाँ पे दिख रही है। तो फीचर्ड इमेज कहीं ना कहीं पोस्ट को रिप्रेजेंट करती है। आप अपने हिसाब से खुद की फीचर्ड इमेज को निकालोगे या डिजाइन कर सकते हो with the help of Canva. ठीक है, अब अगली चीज क्या है भाई, हमें लीगल पेजेस क्रिएट करने हैं। आगे चल के आप चाहोगे कि news blog से आपकी इनकम जनरेट हो तो सबसे बढ़िया तरीका क्या होता है, गूगल एडसेंस का। सभी लोग इसको प्रायोरिटी देते हैं क्योंकि गूगल एडसेंस का अगर अप्रूवल मिल गया तो कमाई अच्छी खासी हो जाती है, एटलीस्ट शुरुआत तो हो ही जाती है। गूगल एडसेंस का अप्रूवल लेने के लिए कई सारे फैक्टर्स हैं। ये वाला वीडियो मैंने ऑलरेडी बनाया हुआ है। अगर आपको गूगल एडसेंस का अप्रूवल नहीं मिल पाता है किसी भी वजह से तो इस वीडियो में 10 पॉइंट्स मैंने बताए हैं, जाके जरूर देखिएगा। इस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हो सकता है कुछ कमियां आप अपने ब्लॉग के ऊपर कर रहे हो तो इस वीडियो में सारी चीज़ें मैंने क्लियर की हैं। अगर इन 10 पॉइंट्स को आप कवर अप कर लेते हो तो आपके एडसेंस मिलने के चांसेस बढ़ जाते हैं। गारंटी मैं कभी नहीं देता, अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से मैंने ये वीडियो बनाया है क्योंकि मुझे भी अपने ब्लॉग के ऊपर एडसेंस का अप्रूवल मिला हुआ है, ठीक है। अब एक इंपॉर्टेंट फैक्टर ये होता है कि आपको लीगल पेजेस रेडी करने होते हैं। मतलब जो आपका news blog है इसमें डिस्क्लेमर वाला पेज रेडी होना चाहिए, एफिलिएट डिस्क्लोजर रेडी होना चाहिए, प्राइवेसी पॉलिसी रेडी होनी चाहिए, टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, कॉन्टैक्ट अस है, अबाउट अस पेज है। ये पांच छह इंपॉर्टेंट लीगल पेजेस हैं जो आपके ब्लॉग में रेडी होने ही चाहिए। तो हम पेजेस कैसे क्रिएट करते हैं? वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में पहले हमें जाना होता है। यहाँ पे दिया है पेजेस वाला एक सेक्शन, ऐड न्यू पेज पे क्लिक करेंगे और आप एक एक करके पेजेस यहाँ पे क्रिएट करोगे। तो सबसे पहला पेज मैं यहाँ पे बनाऊंगा अबाउट अस। इसके बाद पब्लिश कर देते हैं इस पेज को। ये कोई पोस्ट नहीं है, ये पेज है। पोस्ट और पेज में थोड़ा सा डिफरेंस है। पोस्ट को आप रेगुलरली अपडेट कर सकते हो, बट पेज के ऊपर आप एक बार कंटेंट रख देते हो, फिर लंबे टाइम तक आप चाहो तो नहीं भी अपडेट करोगे तो भी चलेगा। पेज पे कुछ स्टैटिक टाइप की इंफॉर्मेशन होती है, जबकि पोस्ट को आपको रेगुलरली अपडेट करना पड़ता है, तभी वो पोस्ट रैंक होता है, ठीक है। तो अबाउट अस पेज के ऊपर आप अपने बारे में जानकारी रख सकते हो, अपने news blog के बारे में थोड़ा बहुत लिख सकते हो कि भाई आपका news blog कब स्टार्ट हुआ, क्या आपका विजन है, क्या मिशन है, कितनी बड़ी आपकी टीम है, वो सारी चीज़ें अबाउट अस पेज के ऊपर आ जाती हैं। तो अभी फिलहाल मैंने एक ब्लैंक पेज यहाँ पे क्रिएट किया है अबाउट अस नाम का। इसी तरह से एक पेज हमें और क्रिएट करना होगा कॉन्टैक्ट अस नेम का, C O N T S C T U S, contact us. इसको भी हम पब्लिश कर देंगे। कॉन्टैक्ट अस पेज के ऊपर आपकी कॉन्टैक्ट डिटेल्स आती हैं, जैसे आपका WhatsApp नंबर हो सकता है, ईमेल हो सकता है, कोई कॉन्टैक्ट फॉर्म वगैरह हो सकता है। अगर आप ये सारी जानकारी प्रोवाइड करना चाहो तो अच्छी बात है, या फिर आप सिर्फ अपना ईमेल एड्रेस और एक कॉन्टैक्ट फॉर्म भी क्रिएट कर सकते हो, that is also enough for you. Then after वापस चलते हैं वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में और यहाँ पर तीन चार और पेजेस हम क्रिएट करेंगे। जैसे एक पेज हमारा बन जाता है डिस्क्लेमर नाम का, D I S C L A I M E R, disclaimer, है ना। इसे मैंने यहाँ से पब्लिश कर दिया। इसके बाद अगला पेज बन जाएगा प्राइवेसी पॉलिसी, इसको भी हम पब्लिश कर देते हैं। Then अगला पेज क्या हो जाता है, टर्म्स वाला पेज होता है, टर्म्स ऑफ सर्विस या टर्म्स एंड कंडीशंस, आप कुछ भी यहाँ पे लिख सकते हो। एंड एक पेज और हो जाएगा एफिलिएट डिस्क्लोजर, ठीक है। एंड then मैंने इसे पब्लिश कर दिया। तो अभी हमने टोटल छः पेजेस यहाँ पे क्रिएट किए हैं। अगर मैं इस ऑल पेजेस पे जाऊँगा टोटल छः पेजेस दिखाई देते हैं। अच्छा, एक चीज़ और है, पहले से ही आपके वर्डप्रेस में प्राइवेसी पॉलिसी नाम का पेज बना हुआ होता है। देखो यहाँ पे बना हुआ था, बस इसका स्टेटस है वो ड्राफ्ट में, मतलब ये पब्लिश्ड नहीं था। तो हम एक काम करते हैं, जो हमने पेज बनाया है ना प्राइवेसी पॉलिसी वाला, इसे ट्रैश कर देते हैं और इस वाले पेज को पब्लिश करेंगे। कैसे पब्लिश करते हैं, क्विक एडिट में हमें जाना होता है। यहाँ पे देखो स्टेटस दिया होता है, ड्राफ्ट दिया है, आप इसे पब्लिश करके और अपडेट कर दो। तो अब ये पेज पब्लिश्ड हो गया। देखो ड्राफ्ट वाला यहाँ पे जो लिखा हुआ था टेक्स्ट वो हट गया है। नाउ अब बारी आती है भाई कि इन पेजेस के लिए हम कंटेंट कैसे लिखेंगे। जो प्राइवेसी पॉलिसी है, डिस्क्लेमर वगैरह है, इसके लिए आखिर कंटेंट कैसे लिखा जाता है, तो इसके लिए हम हेल्प लेंगे चैट जीपीटी की, क्योंकि ये सारे लीगल पेजेस हैं, हर एक वेबसाइट पे इन लीगल पेजेस पे ऑलमोस्ट कंटेंट सिमिलर होता है। तो अगर आप एआई रिटर्न कंटेंट भी यहाँ पे रख दोगे ना तो कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, बस थोड़े बहुत चेंजेस अपने डोमेन यूआरएल के हिसाब से चेंज करने होते हैं, ठीक है। तो हम चलते हैं चैट जीपीटी की ऑफिशियल वेबसाइट पर। आप चाहो तो सिंपली गूगल पे भी जा करके और चैट जीपीटी यहाँ पर टाइप करना, चैट जीपीटी, एंड then सबसे टॉप पे यूआरएल आ जाएगा, ओपन कर लेना, एक free of cost account create कर लेना, कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। अब एक कॉमन प्रॉम्प्ट मैं आपको दे रहा हूँ, इस कॉमन प्रॉम्प्ट को आपको कहीं पे लिख लेना है, चाहो तो इस वीडियो को पॉज कर लेना। प्रॉम्प्ट हमें कुछ ऐसा देना होता है, I have a news blog and the domain is how to search dot in. मान लेते हैं ये वाला मेरा डोमेन नेम रहने वाला है, जब मैं अपने ब्लॉग को इंटरनेट पे लाइव करूंगा तो इस वाले डोमेन पे करने वाला हूं। तो मैंने यहाँ पे अपना डोमेन नेम प्रोवाइड कर दिया। इसके बाद my name is Saddam Kassim and my blog name is how to search. देखो ब्लॉग नेम में और डोमेन नेम में फ़र्क होता है। जो डोमेन नेम होता है ना वो आपके ब्लॉग का यूआरएल होता है, और जो ब्लॉग का नाम होता है वो बेसिकली नाम होगा। जैसे मेरी वेबसाइट है websoftglobal dot com, ठीक है, ये मेरी वेबसाइट है, तो मेरी वेबसाइट का डोमेन नेम तो हो गया वेबसॉफ्ट ग्लोबल डॉट कॉम, लेकिन जो वेबसाइट का नाम है वो है वेबसॉफ्ट ग्लोबल, या लोग वेबसॉफ्ट के नाम से भी जानते हैं। तो नाम अलग है और डोमेन यूआरएल अलग होता है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे अपने ब्लॉग का नाम इसको प्रोवाइड कर दिया है। अब इसको मैं ऐसा कुछ कमांड दूंगा, टुडेज डेट is, आज की डेट जैसे मान लेते हैं 24 मई 2024 है, and my support email is help at how to search dot in, मान लेते ये है, ठीक है। इतना मैंने इसको कॉमन डेटा दे दिया। Can you please write the content for the disclaimers, your disclaimer page with 100% U N I Q U E N E, 100% uniqueness in a human toned format, ऐसा कुछ मैंने यहाँ पे लिख दिया, एंटर पुश कर देंगे। अब देखो चैट जीपीटी हमारे लिए डिस्क्लेमर पेज का कंटेंट लिखना शुरू कर देगा। देखो सबसे ऊपर इसने क्या दे दिया, इफेक्टिव डेट 2024 और 24 मई जो चल रहा है वो है, फिर जनरल डिस्क्लेमर है, देन प्रोफेशनल एडवाइस डिस्क्लेमर है। मैंने इसको पहले बता दिया हमारा news blog है तो उसके हिसाब से डिस्क्लेमर पेज का कंटेंट ये हमें देने वाला है। और एट लास्ट देखो इसने ईमेल भी यहाँ पर पुट कर दिया है ना। और सबसे नीचे देखो यहाँ पर सिंसियरली मेरा नाम वगैरह सब दे दिया। अब कुछ नहीं करना है, हमें सीधा यहाँ से इसे कॉपी कर लेना है इस तरह से। वापस चलते हैं, डिस्क्लेमर वाला पेज कहाँ पर है, ये रहा ना, एडिट करेंगे हम और यहाँ पर हम पूरा का पूरा कंटेंट पेस्ट कर देते हैं। देखो पूरा कंटेंट आ गया।
बस इस डिस्क्लेमर को आप चाहो तो यहाँ से हटा सकते हो। इसका रीज़न ये है कि ऑलरेडी भाई हमारे पास डिस्क्लेमर पेज का टाइटल तो है ही, और ये हेडिंग वाला स्ट्रक्चर इसे भी यहाँ से हटा देते हैं। ये आ गया हमारा पूरा का पूरा पेज रेडी है। कोई भी चेंजेस वगैरह करना हो तो आप कर लेना यहाँ पे। इसके बाद सीधा हम इस पेज को अपडेट कर देते हैं। डिस्क्लेमर वाले पेज के ऊपर रियल कंटेंट आ चुका है। देखो ये हमारा डिस्क्लेमर वाला पेज रेडी हो गया। ठीक, अब दूसरे पेज के कंटेंट कैसे लिखवाएंगे, जैसे एग्जांपल के तौर पे एफिलिएट डिस्क्लोजर है, है ना। तो अब वापस चलते हैं हम चैट जीपीटी पर। हमें यहाँ पूरा प्रॉम्प्ट देने की ज़रूरत नहीं है, हम सिंपली यहाँ पे लिखेंगे also write content for the affiliate disclosure page, बस इतना दे दो और एंटर पुश कर दो। ये अपने आप सारा डेटा ऊपर वाले प्रॉम्प्ट से उठा लेगा, मतलब जो कुछ भी हमने इसको दिया हुआ था, और उसी के हिसाब से पूरा कंटेंट देखो लिखेगा, है ना। इसने डेट भी ऊपर से फैच कर ली है, डोमेन यूआरएल भी ले लिया है, ब्लॉग का नाम भी ले लेगा और मेरा नाम भी यहाँ पर ले लेगा, जो ईमेल वगैरह होगा सब कुछ यहाँ पुट कर देगा। ठीक, सिंपली हमने यहाँ से इसको भी कॉपी किया, वापस चलते हैं और एफिलिएट डिस्क्लोजर वाला पेज ये रहा, तो यहाँ पर हम पेस्ट कर देंगे। इसके बाद जो कुछ भी यहाँ पे एक्स्ट्रा डेटा है इसे आप रिमूव कर देना कुछ इस तरह से, और ये हमारा एफिलिएट डिस्क्लोजर वाला पेज भी रेडी हो गया। इसे भी ओपन करके देख लेते हैं न्यू टैब में। ये देखो एफिलिएट डिस्क्लोजर का पेज रेडी है। आप पूरे पेज को पढ़ लेना अच्छी तरह से, कहीं पे कोई भी चेंजेस करने हो तो आप अपने हिसाब से करके फिर अपडेट करना, ठीक है। तो एक एक करके आप अदर पेजेस के लिए भी कंटेंट रेडी करते चले जाओगे। अब फिलहाल इसे मैं बंद कर देता हूँ। अगला काम हमें क्या करना है भाई, अगला काम हमारे सामने ये है कि सबसे बॉटम में जो फुटर दिया होता है ना, ये फुटर है बेसिकली, इसमें ये लिखा है कॉपीराइट कॉन्टेंट। तो यहाँ पर अभी क्या लिखा हुआ है, बिल्ट विद जनरेट प्रेस। हम इसे हटा करके अपना नाम यहाँ पुट करना चाहेंगे, मतलब यहाँ पे ऐसा कुछ आना चाहिए कि वेबसाइट या ब्लॉग बाय Saddam Kassim, और जो Saddam Kassim नाम लिखा होगा ना वो मेरी पर्सनल वेबसाइट से कनेक्टेड भी होना चाहिए। तो इस फुटर को हम कैसे एडिट करेंगे, ये पॉसिबिलिटी सिर्फ जनरेट प्रेस के प्रीमियम प्लगइन की तरफ से ही हो पाती है। जनरेट प्रेस की फ्री थीम में आप फुटर को एडिट नहीं कर पाओगे। तो जो प्रीमियम प्लगइन मैंने आपको प्रोवाइड किया है उसकी हेल्प से आप फुटर को ईजिली एडिट कर सकते हो। वापस चलते हैं वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में। अब फुटर एडिट करने के लिए आपको पहले अपीयरेंस में जाना होता है और यहाँ पर हमें जाना होगा जनरेट प्रेस में। एक बार कंफर्म कर लेना जो कॉपीराइट वाला एड ऑन है ना ये एक्टिव है या नहीं। इसका एक्टिव होना बहुत ज़रूरी है। तो अभी राइट now already active है ये, तभी यहाँ पे डीएक्टिवेट का ऑप्शन आ रहा है। इसके बाद आपको अपीयरेंस में ही कस्टमाइज पे जाना होता है। Then layout में हम जाएंगे और यहाँ पर आपको मिलेगा footer. Let's click on it. Scroll down आप करोगे तो यहाँ पर एक बॉक्स बन के आता है कॉपीराइट का। दो वेरिएबल भी दिए हुए हैं। ये जो कॉपीराइट वाला सिंबल है ना, सी बना हुआ है, इसको दिखाने के लिए आप ये वाला वेरिएबल यूज कर सकते हो। सिंपली कॉपी करके हमें इसे यहाँ पर ऐसे पेस्ट कर देना होता है और लिख देंगे copy and then current year के लिए हम ये वाला वेरिएबल यूज करेंगे। इसे भी आप कॉपी कर लो और यहाँ पर स्पेस देके पेस्ट कर दो। तो इसकी हेल्प से सी वाला सिंबल आएगा और इसकी हेल्प से जो करंट ईयर चल रहा होगा, जैसे अभी 2024 चल रहा है जिस वक्त मैं इस video को रिकॉर्ड कर रहा हूं, तो यहाँ पे 2024 आ गया। जब कल की डेट में 2025 में कोई मेरे ब्लॉग पे विजिट करेगा ना, तो यहाँ पे अपने आप 2025 आ जाएगा, मुझे मैनुअली इसको एडिट नहीं करना पड़ेगा। तो यहाँ पर ये करंट ईयर वाला हमने वेरिएबल यूज कर लिया है। इसके बाद पाइपलाइन पुट कर देते हैं और लिख देते हैं all rights रिजर्व्ड, ठीक है, ऐसा कर दिया। Then full stop लगा करके हम ऐसा भी कुछ लिख सकते हैं, ब्लॉग बाय Saddam Kassim, ठीक है। अब मैं चाहता हूं जो मेरा नाम है ना, ये मेरी पर्सनल वेबसाइट से कनेक्ट हो जाए, मतलब जो मेरी ऑफिशियल वेबसाइट है उससे कनेक्ट हो जाए। तो इसके लिए करना क्या होता है, नाम के आगे हमें एक H T M L tag use करना है, A then space H R E F, इसके बाद इक्वल्स टू और डबल कोट स्टार्ट करके बंद करना है और ब्रैकेट बंद कर देना है। और जो मेरा नाम है इसके लास्ट में हमें फॉरवर्ड स्लैश ए लिखकर इस ब्रैकेट को भी बंद कर देना होता है। तो इस टैग की हेल्प से बेसिकली जो मेरा नाम है ना वो लिंक में कन्वर्ट हो जाएगा। अब कौन सा पेज मैं ओपन करना चाहता हूं, जब कोई यूजर मेरे नाम पे क्लिक करे उस पेज का यूआरएल हम यहां पे प्रोवाइड करते हैं एच टी टी पी एस के साथ में Saddam Kassim डॉट कॉम, ठीक है। तो यहाँ पर देखो मेरा नाम भी लिख गया, हाईलाइट भी हो गया और ये मेरी ऑफिशियल वेबसाइट से कनेक्ट भी हो गया है। पब्लिश करके एक बार फ्रंट पेज चेक कर लेते हैं। ओके, ये देखो, अब मैं जैसे इस पर क्लिक करूंगा ना तो मेरी वेबसाइट देखो ओपन हो गई, Saddam Kassim डॉट कॉम, है ना। वापस आ जाते हैं। तो इस तरह से आप फुटर में कॉपीराइट कंटेंट वगैरह रख सकते हो। अगली चीज़ क्या है भाई, वापस हम चलते हैं अपने वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में। एक काम करेंगे, न्यू टैब में अपना वर्डप्रेस डैशबोर्ड ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने इस यूआरएल को पहले ओपन किया और इसके बाद डैशबोर्ड में क्लिक करेंगे, वर्डप्रेस का डैशबोर्ड ओपन हो गया। अब मैं चाहता हूं जो फुटर है ना इसमें ही कुछ लीगल पेजेस आ जाएं, जैसे कि disclaimer, privacy policy, terms and conditions, ये तीनों पेजेस हमारे फुटर में ही आ जाएं। तो कैसे पुट कर सकते हैं? सबसे पहला काम मुझे क्या करना पड़ेगा, अपने नाम के आगे पाइप सिंबल फिर से लगाना है, फिर स्पेस पुट करेंगे। अब ये जो हमने यहाँ पर ए टैग यूज़ किया था ना, पूरा का पूरा कॉपी कर लेना, कंट्रोल सी करके और पेस्ट कर देना। जैसे ही आप पेस्ट करोगे देखो दोबारा मेरा नाम फिर से आ गया, कोई बात नहीं है। फिर स्पेस देंगे, फिर पाइपलाइन देंगे और फिर से एक बार पेस्ट करेंगे, then again space, pipeline and again paste. अभी मैंने क्या किया है मैं आपको समझा देता हूं। आपके काम को आसान करने के लिए हमने यहाँ पे कॉपी पेस्ट मेथड का यूज किया है। सबसे पहला वाला जो मेरा नाम था इसको तो एज इट इज छोड़ेंगे, जो दूसरा वाला है यहाँ पर हम इसका नाम चेंज कर देते हैं। जैसे मेरा नाम लिखा है, इसकी जगह मैं लिख दूंगा प्राइवेसी पॉलिसी, है ना। देखो यहाँ पे प्राइवेसी पॉलिसी अपडेट हो गया, लेकिन प्राइवेसी पॉलिसी तो मैंने लिखा है, अब इस पे भी कोई क्लिक करेगा ना तो मेरी ही वेबसाइट ओपन हो जाएगी। तो मुझे इस यूआरएल को भी चेंज करना पड़ेगा। यूआरएल का लिंक कहाँ से मिलेगा, मतलब प्राइवेसी पॉलिसी वाले पेज का लिंक कहाँ से मिलेगा। ये हम आ गए पेजेस में, ऑल पेजेस पर, ये है प्राइवेसी पॉलिसी। जैसे ही आप माउस रखोगे यहाँ पे व्यू आ जाएगा, राइट क्लिक करना और कॉपी लिंक कर लेना। तो प्राइवेसी पॉलिसी वाले पेज का हमने लिंक कॉपी कर लिया है। वापस आते हैं और यहां पर प्राइवेसी पॉलिसी से पहले ब्रैकेट था, हमने लिंक को अपडेट कर दिया, अब प्राइवेसी पॉलिसी आ गया। इसी तरह से अगला क्या टेक्स्ट है हमारे सामने, फिर से मेरा नाम है, यहां पर मैं लिखना चाहूंगा डिस्क्लेमर, ठीक है। और डिस्क्लेमर वाले पेज का लिंक उठा के ले आओ, ये रहा डिस्क्लेमर। राइट क्लिक किया व्यू के ऊपर और कॉपी लिंक कर लिया। वापस आते हैं, डिस्क्लेमर टेक्स्ट ये है, इससे पहले ये लिंक रखा हुआ है, इस लिंक को आप यहाँ से हटा दो। तो अब देखो डिस्क्लेमर जो यहाँ पे लिखा है वो डिस्क्लेमर वाले पेज से कनेक्ट हो गया। सिमिलरली जो टर्म्स एंड कंडीशंस वाला था इसे भी मैंने यहाँ से कॉपी कर लिया। वापस आते हैं और सबसे लास्ट में पहले तो टेक्स्ट को एडिट कर दो, यहाँ पे लिख देते हैं टर्म्स ऑफ सर्विस, चलो कर लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पर मैं इसका लिंक भी चेंज कर दूंगा इस तरह से, पब्लिश कर दिया, फ्रंट पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं। और अब जैसे ही मैं टर्म्स ऑफ सर्विस पे क्लिक करूंगा, देखो ये वाला पेज ओपन होगा टर्म्स वाला, है ना। इसी तरह से अगर मैं डिस्क्लेमर पे क्लिक करूं, डिस्क्लेमर वाला पेज ओपन हो गया। अगर मैं यहाँ पे प्राइवेसी पॉलिसी ओपन करूं, प्राइवेसी पॉलिसी ओपन हो गया। अगर मैं अपने नाम पे क्लिक करता हूं भाई तो मेरी वेबसाइट ओपन हो जाती है। It's very simple, ठीक है। तो इस तरह से देखो हम ना मतलब फुटर वगैरह एडिट करते हैं और लीगल पेजेस के लिंक मैंने यहाँ पर पुट कर दिए। अब बात आती है कि हम ये मेन्यूज कैसे क्रिएट करते हैं। जो भी हम बैकएंड में पेजेस क्रिएट करते हैं ना, वो अपने आप एज अ मेन्यू यहाँ पे ऐड होते चले जाते हैं, लेकिन हम चाहते हैं कि हम सिर्फ उन्हीं मेन्यूज को दिखाएं जो हम यहाँ पे रखना चाहते हैं। तो एक्चुअल में हम मेन्यूज कैसे क्रिएट करेंगे, वापस हमें वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में पहले जाना होता है। अब अपीयरेंस में आपको मिलेगा मेन्यूज वाला option, let's click on it. सबसे पहले मेन मेन्यू नाम का एक ग्रुप बनाएंगे हम, M A I N M E N U main menu, ठीक है। इसके बाद क्रिएट मेन्यू पे क्लिक कर देना। जैसे ही आप इस पे क्लिक करोगे तो लेफ्ट हैंड साइड पे पेजेस वाला सेक्शन इनेबल हो गया। तो मैं चाहता हूं अबाउट अस, कॉन्टैक्ट अस और कुछ जो पोस्ट की कैटेगरीज है ना वो मेन्यू में दिखाई दें। तो कैसे पॉसिबल होता है, पेजेस वाले सेक्शन के अंदर आपको सिर्फ पेजेस ही दिखाई देंगे। व्यू ऑल पे क्लिक करना, मैं चाहता हूं यहां पर अबाउट अस दिखाऊं और कॉन्टैक्ट अस, दोनों को मैंने सेलेक्ट किया, ऐड टू मेन्यू पे क्लिक कर दिया, दोनों मेन्यू में ऐड हो गए। अब पोस्ट कैटेगरीज कैसे दिखाते हैं, यहां पे दिया होता है कैटेगरीज वाला ऑप्शन, क्लिक करके एक्सपेंड कर लेना, फिर व्यू ऑल पे जाना, चारों कैटेगरी दी हुई है, डेली इंसिडेंट, डेवलपमेंट, पॉलिटिक्स और स्पोर्ट्स, चारों को मैंने ऐड कर दिया। अच्छा, अब इसके बाद मैं सेव मेन्यू पे क्लिक करूंगा और अपने इस फ्रंट पेज को एक बार रिफ्रेश करते हैं। कोई फर्क नहीं हुआ। क्यों फर्क नहीं पड़ा? ये वाला जो एरिया है ना, ये प्राइमरी मेन्यू के नाम से पहले से ही रिजर्व किया गया है जनरेट प्रेस थीम में। तो हमने मेन्यू तो बना लिए हैं, लेकिन हमने ये नहीं बताया कि इन मेन्यूज को दिखाना कहाँ पे है। तो नीचे दिया होता है डिस्प्ले लोकेशन, आपको प्राइमरी मेन्यू चूज करना है। अब थीम को मालूम चल जाएगा भाई कि ये सारे मेन्यूज प्राइमरी मेन्यू वाले एरिया पे दिखाना है, मतलब इस वाले एरिया में दिखाना है। सेव मेन्यू पे फिर से क्लिक करेंगे। अब जब मैं इसको रिफ्रेश करूंगा तो आप देखो वो सारे मेन्यूज यहां पर आ गए, है ना। बहुत आसान होता है। अगर आपको किसी भी मेन्यू का ऑर्डर चेंज करना है, मान लो कॉन्टैक्ट अस को सबसे लास्ट में दिखाना है, तो कैसे दिखाते हैं? बहुत सिंपल सा तरीका है। कॉन्टैक्ट अस को यहां से उठाओ और इस तरह से लास्ट में रख दो। ड्रैग एंड ड्रॉप बेस पे काम करता है। एंड then save menu पे क्लिक कर देना।
फिर से हम इस पेज को रिफ्रेश कर लेंगे। देखो कॉन्टैक्ट अस लास्ट में चला गया। तो देखो वर्डप्रेस में ना काम करना बड़ा आसान है, थोड़ा प्रैक्टिस करोगे ना आपसे बढ़िया तरीके से बनने लग जाएगा और बढ़िया सा news blog आप बना करके इंटरनेट पे लॉन्च भी कर दोगे। तो हमने ये सारे काम तो चलो कर लिए। अब बारी आती है कि हमें अपने ब्लॉग को इंटरनेट पे लाइव करना है, क्योंकि अभी राइट now जो हमें ये डोमेन नेम मिल गया है ना, ये तो एक टेम्परेरी डोमेन नेम है, लोकल सर्वर की तरफ से हमें मिला हुआ है। अगर इस डोमेन को आप अपने एंड पे ओपन करके देखोगे ना, कुछ नहीं ओपन होगा, पेज not found या सर्वर not found आ जाएगा। ये सिर्फ टेम्परेरी डोमेन है, टेम्परेरी होस्टिंग का एनवायरनमेंट हमारे कंप्यूटर पे हमें मिला हुआ है इस लोकल सर्वर की तरफ से। जो लोकल सर्वर है ना, इसकी तरफ से मिला हुआ है। तो हम अपना ब्लॉग तो बना पाए। अब हमें अपने ब्लॉग को इंटरनेट पे लाइव लेकर के जाना है ताकि दुनिया भर के लोग हमारे ब्लॉग को देख सके, रीड कर सके। तो वो कैसे होगा? हमें इस लोकल ब्लॉग को इंटरनेट के लाइव होस्टिंग सर्वर के ऊपर माइग्रेट करना पड़ेगा, मतलब शिफ्ट करना होगा। और फिर जो कुछ भी एसईओ प्रैक्टिसेस होती है ना, वो सब लाइव सर्वर पे ही होंगी। तो अब हमारे पास लाइव सर्वर तो है नहीं, तो हमें लाइव सर्वर खरीदना होता है। और लाइव सर्वर जो होगा बेसिकली वो आपकी वेब होस्टिंग कंपनी प्रोवाइड करती है। इंटरनेट पे बहुत सारी वेब होस्टिंग कंपनीज हैं जो आपको वेब होस्टिंग सर्वर प्रोवाइड करती हैं, डोमेन नेम वगैरह प्रोवाइड करती हैं। कुछ की सर्विसेज बहुत अच्छी हैं तो प्राइस भी बहुत ज़्यादा है, और कुछ के प्राइस बिल्कुल ख़त्म है, मतलब बिल्कुल जीरो के बराबर है, तो वे सर्विसेज भी बिल्कुल थर्ड क्लास हैं। आप आज ब्लॉग बनाते हो, कोई भरोसा नहीं है शाम को आपको ब्लॉग बिल्कुल क्रैश हो जाएगा। तो मैं आपको हमेशा रिकमेंड करूंगा ऐसी वेब होस्टिंग चूज करो जिसकी सर्विस अच्छी है, प्राइस भी आपकी पॉकेट फ्रेंडली रहे, मतलब आप उसे अफोर्ड कर सको, और डोमेन नेम आपको फ्री में मिल जाए, आपको अलग से डोमेन नेम खरीदना ना पड़े, क्योंकि डोमेन नेम की कॉस्ट ना साल की 800-900 रुपए के आसपास आती है। ऐसी कोई वेब होस्टिंग लेते हैं जिसमें हमको डोमेन नेम बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाए, और वो कौन प्रोवाइड करेगा? Hostinger प्रोवाइड करेगा। तो आपको सिंपली एक यूआरएल ओपन करना है, Saddam Kassim dot com forward slash Hostinger. अगर आप इस लिंक के जरिए Hostinger पे जाते हो तो आपको दो तीन बेनिफिट्स मिल जाएंगे। पहला बेनिफिट तो ये मिलेगा कि आपको मैं Coupon Code प्रोवाइड करूंगा जिसकी हेल्प से 10% का आपको एडिशनल डिस्काउंट तो होस्टिंग पे मिलेगा ही। और दूसरा बेनिफिट, जो हमने जनरेट प्रेस का प्रीमियम प्लगइन यूज किया है ना, जिसका एक्चुअल कॉस्ट फिफ्टी नाइन डॉलर है, वो मैं आपको absolutely free as a gift provide करूंगा। तो अभी हम आ गए Hostinger के होम पेज पर। अब कौन सा होस्टिंग प्लान लेना चाहिए? वर्डप्रेस वाला मेन्यू दिया है, इस पर क्लिक करना, वर्डप्रेस होस्टिंग पे हम जाएंगे, स्क्रॉल डाउन कर लेते हैं। अब दो तीन प्लान यहाँ पे दिए होते हैं, हम अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से यहाँ पे प्लान चूज करते हैं। प्रीमियम और बिजनेस दोनों कंपेयर करके देख लेते हैं। देखो प्रीमियम जो प्लान है ना, one forty nine rupees per month की कॉस्ट आती है, बिजनेस की two forty nine rupees per month की कॉस्ट आती है, मतलब पिज्जा से भी कम प्राइस है इसका। अच्छा, इन दोनों प्लान्स में आप सौ वेबसाइट्स तक होस्ट कर सकते हो। सौ वेबसाइट का मतलब सौ अलग अलग न्यूज ब्लॉग्स बना सकते हो, या एक ब्लॉग बना लो, अदर वेबसाइट्स बना लो, मतलब वेबसाइट्स और न्यूज का कॉम्बिनेशन सब कुछ आप कर सकते हो सौ डिफरेंट डिफरेंट डोमेन्स ले करके। तो इतने फीचर्स आपको कोई दूसरी होस्टिंग तो प्रोवाइड करती ही नहीं है। अगली चीज, प्रीमियम में आपको स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस मिलती है, मतलब आपका जो वेबसाइट के ब्लॉग का स्पीड रहेगी ना, वो नॉर्मल रहेगी, ठीक ठाक रहेगी।
जबकि बिजनेस वाले प्लान में आपकी स्पीड पाँच गुना फास्ट रहती है। और हम लोग तो बेसिकली देखिए स्पीड पे फोकस करते हैं कि हमारा ब्लॉग जो है या हमारी वेबसाइट है सुपर फास्ट लोड हो, इसलिए मेरे पास तो बिजनेस प्लान ही है, बट आप अपने बजट के हिसाब से देखो देख लेना। अच्छा, दोनों ही प्लान में आपको फ्री डोमेन नेम मिल जाता है जिसकी एक्चुअल कॉस्ट तकरीबन आठ सौ रुपये पर ईयर की होती है, एक साल के लिए बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। देन प्रीमियम प्लान में आपको सीडीएन नहीं मिलता है, कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क, जबकि बिजनेस प्लान में आपको सीडीएन फ्री में मिल जाता है। क्या है सीडीएन? सीडीएन की हेल्प से आपके ब्लॉग का जो डेटा है ना, जो आपका कंटेंट है, वो एंड यूजर तक फास्ट डिलीवर होता है और वेबसाइट को थोड़ी बहुत सिक्योरिटी भी मिल जाती है। तो बिजनेस प्लान में आपको सीडीएन मिलता है, इसमें सीडीएन नहीं मिलता है। बाकी और भी कई सारे एडिशनल फीचर्स हैं। एक बहुत अच्छा फीचर है ये सबसे टॉप पे, कनेक्शन सिक्योर वाला फीचर। ये बेसिकली आपको मिलता है अनलिमिटेड फ्री एसएसएल वाले फीचर से। इसमें होता क्या है कि कोई भी यूजर जब आपके ब्लॉग के ऊपर विजिट करेगा तो सबसे टॉप पे उसे एचटीटीपीएस लिखा हुआ दिखाई देगा और ये लॉक सिंबल दिखेगा। अगर यूजर इस पे क्लिक करे तो लिख के आता है कनेक्शन सिक्योर, इससे ट्रस्ट बिल्ड होता है। और गूगल भी ऐसी ही वेबसाइट या ब्लॉग को रैंक करवाता है जिसके ऊपर एसएसएल पहले से ही इंस्टॉल्ड है, इसलिए एसएसएल का इंस्टॉल होना जरूरी है। अदर होस्टिंग कंपनीज एसएसएल भी बेचती हैं, आपको अलग से खरीदना पड़ता है, बट Hostinger में ये भी आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा आपके हर एक डोमेन के लिए। तो यहां पर फिलहाल एक काम करते हैं, आप देख लेना जैसा आपका बजट हो यार, ठीक है। अगर आपको लगता है कि आप one forty nine rupees per month afford कर सकते हो तो प्रीमियम प्लान के साथ जा सकते हो, बट रेकमेंड मैं करूंगा कि आप बिजनेस प्लान ही लेना। एड टू कार्ट पे क्लिक करते हैं और हम चलते हैं बिलिंग वाले पेज पर। सो, अभी हम आ गए बिलिंग पेज पर। अब यहां पर आप ड्यूरेशन चूज करते हो भाई, कितने ड्यूरेशन के लिए आपको होस्टिंग सर्वर लेना है। क्या एक महीने के लिए? मैं कभी रेकमेंड नहीं करूंगा, बहुत महंगा पड़ेगा, छह सौ निन्यानवे रुपये पर मंथ। अगले महीने फिर से इतना अमाउंट आपको पे करना पड़ेगा, बिल्कुल भी वर्थ नहीं है। आप कम से कम बारह महीने यानी एक साल की होस्टिंग लो, प्राइस भी ऑलमोस्ट आधा हो जाता है। जितना ज़्यादा आप ड्यूरेशन चूज करोगे ना, उतना ही कम आपको प्राइस पे करना पड़ेगा। तो मैं तो हमेशा रेकमेंड करूंगा अड़तालीस मंथ की होस्टिंग आपको लेनी चाहिए। प्राइस तो बहुत कम हो जाता है, सिर्फ two forty nine rupees per month, जिसमें आप सौ वेबसाइट्स या ब्लॉग्स बना सकते हो। अलॉन्ग विद दैट आपको एक डोमेन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाता है। प्लस अगला बेनिफिट ये है कि हो सकता है अगले साल होस्टिंग के प्राइस डबल हो जाए, ट्रिपल हो जाए, आपकी पॉकेट पे कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। आपने चार साल का सब्सक्रिप्शन लिया है ना, अब चार साल के बाद ही आपको रिन्यू करना पड़ेगा। तो आपको अड़तालीस मंथ का लेना चाहिए। और Blogging में सक्सेस देखो एक या दो महीने में नहीं मिलती है, थोड़ा टाइम लगता है, थोड़ा आपको प्रैक्टिस भी करनी पड़ेगी, हो सकता है मल्टीपल ब्लॉग्स भी बनाने हो आपको, तो इसलिए ये वाला प्लान सबसे सही रहता है। बाकी फिर से कहूंगा अपने बजट के हिसाब से आप देख लेना। स्क्रॉल डाउन करते हैं, यहाँ पे अपना अकाउंट क्रिएट करना, या तो ईमेल और पासवर्ड मैन्युअली क्रिएट कर सकते हो, या फिर आप जीमेल के थ्रू भी साइन अप कर सकते हो। अब एक बार अपना ऑर्डर रिव्यू यहाँ पे कर लेते हैं। अड़तालीस मंथ का बिजनेस प्लान सिर्फ कितने का पड़ रहा है हमें, ग्यारह हजार नौ सौ रुपए का। चार साल की वेब होस्टिंग है, मतलब एक ईयर का कॉस्ट कितना आता है? ऑलमोस्ट तीन हज़ार रुपए के आसपास आएगा पर ईयर, बट इसमें आप सौ वेबसाइट्स तक बना पाओगे और एक डोमेन एक साल के लिए बिल्कुल फ्री मिल रहा है। तो इससे अफोर्डेबल कोई भी वेब होस्टिंग कंपनी नहीं है। अब यहां पर आपको एक Coupon Code अप्लाई करना है। Coupon Code है सद्दाम सेवन। जैसे आप अप्लाई करोगे ना तो यहां पर देखो टैक्स मिला के फोर्टीन थाउजेंड है ना, अब टैक्स मिला करके सब कुछ सिर्फ बारह हज़ार छः सौ तिरानवे रुपये और दो पैसे के आसपास ये आपको पड़ जाता है। तो मेक श्योर आपको मेरा रेफरल लिंक पहले यूज़ करना है Saddam Kassim dot com forward slash Hostinger. ये सारा प्रोसेस कर लेना, उसके बाद चेकआउट पेज पे आप ये Coupon Code अप्लाई करोगे तो दस परसेंट का आपको पहले तो डिस्काउंट मिलेगा। दूसरी चीज़, आपको जनरेट प्रेस का प्रीमियम प्लगइन कैसे मिलेगा, इस video के डिस्क्रिप्शन में मैंने एक ईमेल दिया हुआ है, उस ईमेल के ऊपर आपको Hostinger का स्नैपशॉट विद इन फाइव मिनट्स भेज देना है। मतलब ये है कि जब आप वेब होस्टिंग परचेज करोगे तो Hostinger की तरफ से कंफर्मेशन ईमेल आपको मिलता है कि हाँ भाई आपने हमसे होस्टिंग वगैरह ले ली है, प्लान वगैरह सब कुछ दिया होता है। जैसे ही आपने परचेज किया आपको ईमेल आया, तुरंत उसका स्नैपशॉट लेना है। होस्टिंग खरीदने के पाँच मिनट के अंदर ही आपको जो नीचे ईमेल दिया हुआ ना उस पर अपना स्नैपशॉट भेज देना है और उसमें टाइम और डेट मेंशन होनी चाहिए कि किस टाइम आपके पास वो ईमेल रिसीव हुआ है। और फाइव मिनट के अंदर ही अगर आप भेजोगे तभी आपको जनरेट प्रेस का प्रीमियम प्लगइन मिलेगा। ऐसा इसलिए है क्योंकि हमने पिछले कई सारे वीडियोज़ में भी ऑफर प्रोवाइड किया है, तो कई सारे ऐसे फेक स्कैमर्स भी हैं जिन्होंने पिछले साल कभी होस्टिंग लिया होगा किसी और से, लेकिन वो फ्री गिफ्ट के चक्कर में कोई भी स्नैपशॉट हमें भेजते रहते हैं। तो अब हमने ये रूल लगा दिया है कि विद इन फाइव मिनट के अंदर अगर आप हमें ईमेल करोगे तभी आपको जनरेट प्रेस का प्रीमियम प्लगइन मिल जाएगा। अब यहाँ पे कई सारे पेमेंट मेथड्स अवेलेबल हैं, जो भी आपके हिसाब से सही हो उसे आप चूज कर लेना, पेमेंट कर देना। एंड आगे अब हमें अपना फ्री वाला डोमेन नेम क्लेम करना है, क्योंकि आपको होस्टिंग के साथ में एक डोमेन बिल्कुल फ्री मिला हुआ है। तो फ्री वाला डोमेन नेम कैसे मिलेगा, आपको वापस जाना है अपने ब्राउजर में, टाइप करना है Hostinger dot in, enter push करेंगे, ये आपके सामने होम पेज आ गया। लॉगिन पे क्लिक कर देना है। जो भी आपने अकाउंट क्रिएट किया है उसमें आप लॉगिन करोगे। सो ये मेरा Hostinger का डैशबोर्ड आ गया। मैंने भी देखो यहाँ पे बिजनेस वेब होस्टिंग लिया हुआ है चार साल का। अभी दो हज़ार चौबीस चल रहा है ना, दो हज़ार सत्ताईस में मेरा ये प्लान एक्सपायर होगा, क्योंकि मैं वैल्यू समझता हूँ डोमेन और होस्टिंग की, ठीक है। नाउ अब आपको फ्री वाला डोमेन नेम कैसे मिलेगा, जब आप अपने Hostinger अकाउंट में लॉगिन करोगे ना तो यहाँ पर आपको कुछ ऐसा ऑप्शन दिख रहा होगा, क्लेम माई फ्री डोमेन या get your domain for free, ऐसा कोई ऑप्शन यहाँ पे आ रहा होगा, उस पर आप क्लिक करोगे डोमेन्स वाले पेज पे पहुंचोगे, या फिर सीधा आप डोमेन्स वाले पेज पे जाना और यहाँ पे गेट अ न्यू डोमेन पे आपको क्लिक करना होगा। अब जो भी डोमेन नेम आपको लेना है फ्री ऑफ कॉस्ट, उस डोमेन को आप यहाँ पे सर्च करो, वो आपके news blog के लिए एक लाइव डोमेन नेम रहने वाला है। एग्जाम्पल के तौर पे मान लो आपको कोई ऐसा डोमेन नेम लेना है जैसे news blog India two four seven dot com, मान लो ये वाला डोमेन नेम आपको लेना है। हमेशा ध्यान रखना है डोमेन नेम के बीच में कभी भी स्पेस नहीं आता है। माइनस का सिंबल तो आ सकता है, मतलब जो हाइफन होता है वो तो आ सकता है, लेकिन बीच में स्पेस नहीं आएगा। इसके बाद सर्च पे क्लिक करेंगे, अगर इस डोमेन को किसी और ने नहीं लिया होगा तो हमें मिल जाएगा और किसी और ने ले रखा होगा तो हम नहीं ले पाएंगे।
यहाँ पे क्या मैसेज आ रहा है, डोमेन इज अवेलेबल। मतलब ये है कि ये डोमेन नेम अभी तक किसी ने लिया नहीं तो हम इसे ले सकते हैं। अब मेरे एंड पे तो भाई प्राइस बता रहा है चार सौ निन्यानवे रुपए पर ईयर, अगर मैं दो साल के लिए एक साथ रजिस्ट्रेशन लेता हूँ। खैर मुझे लेना नहीं है क्योंकि ऑलरेडी मेरे पास फ्री वाला डोमेन नेम पहले ही है, मैं क्लेम कर चुका हूँ। बट आपके एंड पे यहाँ पे ऐसा कुछ आएगा, get this domain for free, आपको पैसे नहीं पे करने पड़ेंगे। उस बटन पे क्लिक कर देना तो आपका डोमेन नेम आपके होस्टिंग सर्वर से ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाएगा। ठीक, तो हमने डोमेन नेम भी ले लिया, हमने वेब होस्टिंग भी ले ली है। अगला काम क्या करना है, हमें अपने डोमेन के ऊपर फिर से वर्डप्रेस को इंस्टॉल करना होगा। तो हम जाएंगे वेबसाइट्स वाले मेन्यू पे, ऐड वेबसाइट पे क्लिक करेंगे, ये आ जाएगा वर्डप्रेस का option, let's click on it. Then यहाँ पर हमें अपनी लॉगिन डिटेल्स क्रिएट करनी होगी। आपको याद होगा जब हमने लोकल सर्वर पे वर्डप्रेस इंस्टॉल किया था उस टाइम पर भी हमने लॉगिन डिटेल्स क्रिएट की थी। तो आप चाहो तो सेम लॉगिन डिटेल यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो, या फिर आप सिंपली अपना ईमेल एड्रेस यहाँ पे पुट कर देना और एक पासवर्ड हम यहाँ पर क्रिएट कर लेते हैं। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट पे जाएंगे। नाउ ये आपसे पूछ रहा है what type of website do you want to build, किस तरह की वेबसाइट आप बना रहे हो। तो भाई हम एक ब्लॉग बना रहे हैं ना, हम यहाँ पे ब्लॉग चूज करेंगे, नेक्स्ट पे फिर से क्लिक करेंगे। अब जितने भी अदर ऑप्शंस आ रहे हैं सबको आप स्किप करते चले जाओ एक एक करके। नाउ यहाँ पर हमें अपना डोमेन नेम चूज करना होता है जिसके ऊपर हम वर्डप्रेस इंस्टॉल करना चाहते हैं और जिसके ऊपर हमें अपना news blog शिफ्ट करना है। तो मेरा डोमेन नेम यहाँ पर रहने वाला है how to search dot in. Next पे फिर से क्लिक करेंगे और वर्डप्रेस इंस्टॉल होना शुरू हो गया। जब तक वर्डप्रेस इंस्टॉल हो रहा है मैं आपको अपने Blogging Course के बारे में बताना चाहूंगा। मैंने रिसेंटली अपना खुद का एक Blogging Course लॉन्च किया है, 14 डेज Blogging Course नाम से। इस कोर्स में आप बेसिक लेवल से पूरी Blogging सीखते हो। अगर आप चाहो तो इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो, बहुत कम प्राइस है। कोर्स का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां पे जा करके आप कोर्स की सारे डिटेल देख सकते हो, सारे लेक्चर्स देख सकते हो। काफी सारे लोगों ने एनरोल किया है इस कोर्स में। अगर आप Blogging डिटेल में सीखना चाहें और आप मेरी मेंटरशिप चाहते हो, कोर्स लेने का देखो फायदा ये है कि अगर आप कहीं पे फंस जाते हो ना तो मैं आपको सपोर्ट प्रोवाइड कर सकता हूं ईमेल के थ्रू, WhatsApp के थ्रू या ऑन कॉल। कोर्स लेने का सबसे बड़ा यही बेनिफिट है, इसलिए अगर आप चाहें तो इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो वर्डप्रेस ऑलमोस्ट 75% इंस्टॉल हो चुका है एंड यहाँ पे वर्डप्रेस पूरा इंस्टॉल हो गया। अब आपको ध्यान देना है, जब आप वर्डप्रेस अपने लाइव डोमेन पर इंस्टॉल करते हो ना तो आधा से पौन घंटा वेट कर लेना। बैकएंड में कुछ प्रोसेस चल रही होती है, जब वो प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगी ना तो आपका डोमेन नेम रेडी हो जाता है। अब इसके ऊपर हम अपना जो, अ, लोकल में news blog बना रखा है ना उसे शिफ्ट करेंगे। शिफ्ट कैसे करते हैं, पहले चेक करते हैं मेरा ये वाला डोमेन नेम रेडी हुआ है या नहीं। एक बार मैं इसे कॉपी करूंगा, ये न्यू टैब में चलो ओपन ही कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखो ये 2024 नाम वाली थीम ऑलरेडी दिख रही है, मतलब हमारा डोमेन नेम रेडी हो गया है। अब इसके ऊपर मुझे अपना ब्लॉग शिफ्ट करना है। कौन सा वाला ब्लॉग? ये वाला ब्लॉग है ना।
कैसे करते हैं? इसके लिए हम एक प्रीमियम प्लगइन यूज़ करने वाले हैं, जिसकी हेल्प से हम पहले बैकअप बनाएंगे अपने लोकल वाले ब्लॉग का और उस बैकअप को हम रीस्टोर कर देंगे अपने इस लाइव वाले डोमेन के ऊपर। तो इसको बेसिकली हम वेबसाइट माइग्रेशन भी कहते हैं। अब वो प्रीमियम प्लगइन भी आपको अलग से खरीदने की ज़रूरत नहीं है, वो भी मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा अगर आपने Hostinger से हमारा रेफरल लिंक यूज़ करके वेब होस्टिंग परचेज की है तो। उससे हमें देखिए थोड़ा बेनिफिट डेफिनेटली हो जाता है, तो हम अपनी ऑडियंस को भी बेनिफिट प्रोवाइड करने की पूरी कोशिश करते हैं। आपको अलग से टूल्स वगैरह नहीं लेने पड़ते हैं। तो हम चलते हैं प्लगइन्स में, ऐड न्यू प्लगइन पे क्लिक करेंगे, अपलोड प्लगइन पे हमें जाना होगा, ब्राउज पे जाएंगे और जहां पर भी हमने उस प्लगइन को डाउनलोड कर रखा होगा, वो एक माइग्रेटर प्लगइन है, ये रहा अपड्राफ्ट प्लस। इसे सिंपली आपको ओपन करना है, इंस्टॉल करके आप इसे एक्टिवेट करोगे और इसके थ्रू पहले आप जो लोकल वाला ब्लॉग है ना उसका बैकअप क्रिएट करोगे। तो यहाँ पे मैंने इस प्लगइन को पहले एक्टिवेट कर लिया, ओके। इसके बाद हमें जाना होगा सेटिंग्स में और यहाँ पर मिल जाता है अपड्राफ्ट प्लस बैकअप्स। एक बड़ा सा बैकअप नाउ का बटन आएगा, क्लिक कर दीजिए इसके ऊपर। तीनों चेक बॉक्सेस को आपको सेलेक्ट करना, बैकअप नाउ पे क्लिक कर देना। कुछ ही सेकंड्स में आपके पूरे news blog का बैकअप रेडी हो जाएगा। देखो रेडी हो गया, मैं पूरा सेंटेंस कंप्लीट भी नहीं कर पाया उससे पहले देखो रेडी हो गया। पांच फोल्डर बनते हैं, पहला फोल्डर डेटाबेस का बनेगा, फिर प्लगइन्स का, फिर थीम्स का, अपलोड्स का एंड अदर्स का। आप पांचों फोल्डर को एक एक करके पहले डाउनलोड करो अपने कंप्यूटर के ऊपर। तो अपलोड्स है एंड अदर्स है। जैसे ही मैं सब पे क्लिक करूंगा देखो डाउनलोड का ऑप्शन आ जाता है, इस पर मैं क्लिक करूंगा और एक फोल्डर हम यहाँ पे क्रिएट कर लेते हैं। सो यहाँ पे ट्रिपल वन नाम का एक फोल्डर बना लेते हैं। हमारा डेटाबेस डाउनलोड हो गया, इसके बाद ये आ गया I think plugins है ये, then themes हो गई एंड इसके बाद हम डाउनलोड करेंगे अपलोड्स को एंड then after others को हमने डाउनलोड कर लिया। I think हमारी पांचों फाइल्स देखो डाउनलोड हो चुकी है। कंफर्म कर लेना सब प्रॉपर तरीके से डाउनलोड हुआ है या नहीं। सब कुछ डाउनलोड हो गया जिप फॉर्मेट में, काम खत्म। अगला काम क्या करना है, हमें अपने इस how to search मतलब जो लाइव डोमेन है उसमें बेसिकली लॉगिन करना होगा। तो कैसे लॉगिन करते हैं, अपने डोमेन नेम के आगे लगाना forward slash W P minus admin, enter push करोगे तो ये आपसे यूजर नेम और पासवर्ड मांगेगा। अब कौन सा यूजर नेम और पासवर्ड मांग रहा है, जो हमने जस्ट अभी Hostinger के इंस्टॉलेशन के टाइम पे क्रिएट किया था। मैंने अपना ईमेल एड्रेस पुट किया था, एक नया पासवर्ड क्रिएट किया था, तो मैंने सेम लॉगिन डिटेल यहाँ पे पुट कर दी है, ठीक है। इसके बाद हम वर्डप्रेस में लॉगिन कर लेंगे, ओके। तो ये हमारा लाइव सर्वर आ गया। अब हमें वापस फिर से प्लगइन्स पे जाना है, ऐड न्यू प्लगइन पे क्लिक करना है और सेम वही अपड्राफ्ट प्लस का जो माइग्रेटर वाला प्लगइन है ना उसे यहाँ पर भी इंस्टॉल करना होगा। तो अपलोड प्लगइन पे चलते हैं, ब्राउज पे, और हमारा वो प्लगइन कहाँ गया, गिव अवे के अंदर पड़ा हुआ है, ये रहा। इसे मैं ओपन करके इंस्टॉल करूंगा, इसके बाद मुझे इसे भी एक्टिवेट करना होगा। Okay, let's activate it now. अब ये जो हमने अभी अपड्राफ्ट इंस्टॉल किया है ना, ये हमने अपने लाइव डोमेन के ऊपर इंस्टॉल किया है। जो बैकअप बनाया था वो लोकल सर्वर का बनाया था, तो लोकल सर्वर वाले बैकअप को हमें उठा करके यहां पर अपलोड करना है, मतलब रीस्टोर करना है। तो इस टाइम आपको फिर से सेटिंग्स में जाकर के अपड्राफ्ट प्लस बैकअप्स पे जाना होगा और अब यहाँ पर हम बैकअप नाउ नहीं करेंगे, हम यहाँ पर अपलोड बैकअप फाइल्स करेंगे और जहां पर भी हमने बैकअप फाइल्स को डाउनलोड कर रखा है ट्रिपल वन वाले फोल्डर में, सबको सेलेक्ट करके ओपन या अपलोड कर देना। सारी फाइल्स यहाँ पे अपलोड होंगी, फिर इन फाइल्स को हमें रीस्टोर करना होता है। तो कुछ देर वेट कर लेते हैं जब तक सारी फाइल्स अपलोड हो रही हैं। मीनवाइल अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आप थोड़ा सा सपोर्ट करेंगे तो मेरी बड़ी हेल्प हो जाएगी और इसी तरह के आगे और भी हेल्पफुल वीडियोज मैं आपके लिए लेकर के आता रहूंगा। ओके, तो देखो सारी फाइल्स यहाँ पे अपलोड हो गई, database, plugins, themes, uploads, others, है ना। एक बार मैं काम करता हूँ, पहले आपको राइट now जो करंट कंडीशन है हमारे इस डोमेन की वो दिखा देता हूँ। ये हमारा how to search वाला डोमेन है, अभी ऐसा दिखाई दे रहा है रीस्टोरेशन के पहले। अब मैं रीस्टोर पे क्लिक करूंगा, सारे चेक बॉक्सेस को हमें यहाँ पे सेलेक्ट करना है क्योंकि हमें हर एक फोल्डर को रीस्टोर करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, इसके बाद रीस्टोर पे क्लिक कर दीजिए और देखो रीस्टोरेशन प्रोसेस हमारा स्टार्ट हो चुका है। रिटर्न टू डैशबोर्ड पे क्लिक कर देते हैं, return to Updrafters configuration. Now अब यहां पर जो हमारी लॉगिन डिटेल्स काम करेगी ना, वो कौन सी वाली काम करेगी, जो हमारे लोकल सर्वर पे काम कर रही थी, क्योंकि हमने पूरा का पूरा डेटाबेस सब कुछ रिस्टोर किया है। तो लोकल सर्वर के ऊपर जो हमारा यूजर नेम पासवर्ड था वो ही अब लाइव सर्वर पे भी काम करेगा। तो लोकल सर्वर पे मेरा यूजर नेम सद्दाम था, पासवर्ड भी ऑलमोस्ट था जो कुछ भी, मैं वो तो दिखाऊंगा नहीं। लॉगिन पे क्लिक करते हैं तो अभी आप देखो ये है how to search dot in जो हमारा लाइव सर्वर है। यहाँ पर डिलीट ओल्ड फोल्डर्स का ऑप्शन आएगा, क्लिक कर देना तो पुराने फोल्डर सब डिलीट हो जाएंगे। वापस फिर से डैशबोर्ड पे आ जाते हैं। अब एक बार इस पेज को मैं फिर से रिफ्रेश करता हूँ। कौन सा पेज है ये, how to search dot in जो लाइव सर्वर वाला है। एक बार हार्ड रिफ्रेश मुझे करना होगा। ये देखो how to search dot in पे हमने जो लोकल वाला ब्लॉग था उसको माइग्रेट कर लिया, मतलब शिफ्ट कर लिया है। तो इस तरह से आप लोकल सर्वर पे पहले काम करो, आर्टिकल लिखना सीख लो, फिर आप उसे लाइव सर्वर पे ला सकते हो। अगर जनरेट प्रेस का प्रीमियम प्लगइन वगैरह चाहिए आपको, अपड्राफ्ट प्लस माइग्रेटर चाहिए, तो डेफिनेटली आप मेरा रेफरल लिंक यूज करके Hostinger से होस्टिंग ले लीजिएगा। जब मुझे बेनिफिट होगा तो डेफिनेटली मैं आपको बेनिफिट प्रोवाइड करूंगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ईमेल दिया हुआ है, उस पर आप अपना स्नैपशॉट वगैरह भेज सकते हो। वीडियो अगर पसंद आया है तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बेल आइकन को भी जरूर पुश कीजिएगा ताकि आगे जो कुछ भी हेल्पफुल वीडियोज मैं आपके लिए लेकर के आऊंगा उसके नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। मिलते हैं अगले वीडियो में।